नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस स्टडी विद अभी में। तो चलिए हम लोग लाइट चैप्टर स्टार्ट किए हुए थे, ठीक है, फिजिक्स में, और आपका जो भी एग्जामिनेशन हो, बट हम लोगों ने जो टारगेट किया है alp technician और जूनियर इंजीनियर को, ठीक है। तो देखिए फिजिक्स में हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट लेक्चर में पहुंच चुके हैं। कल मैंने बाई मिस्टेक ट्वेंटी फर्स्ट बोल दिया था, ठीक है, लेकिन वो था ट्वेंटिथ नंबर की क्लास, आज ट्वेंटी फर्स्ट है और लाइट की ये सिक्स्थ पार्ट है। अभी तक हमने तीन पार्ट, सॉरी तीन टॉपिक कंप्लीट किया है। एक तो आपका वेव है, दूसरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तीसरा साउंड है, और चौथा अभी हम लोगों का चल रहा है लाइट। और आज हम लोग कंप्लीट मिरर कंप्लीट कर रहे होंगे, ठीक है जी, एकदम बिंदास रहिए। और मिरर का आप उठाइएगा एग्जाम्पलर, साइंस की जो एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर, जो आपको यूट्यूब पे बताया जाता है कि एग्जाम्पलर आपको पेड कोर्स में आपको कराया जाएगा, आपको मैं नहीं करा रहा हूँ, मैं देखिए करा तो रहा हूँ भाई, बट इनडायरेक्टली वे में आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन मैं अब बता रहा हूँ। इतना जो मैं बताया हूँ आज की क्लास के बाद जाइएगा एग्जाम्पलर का उठाइएगा मिरर, कोई भी मिरर हो आपकी, ठीक है, कोई भी मिरर, चाहे वो प्लेन मिरर हो, ठीक है भाई, चाहे आपका कॉनकेव मिरर हो, चाहे वो आपका कॉन्वेक्स मिरर हो, उसके सवाल अगर छूट रहे होंगे तो आप हमें कमेंट करके बोलिएगा। बाकी हम जब से ही लाइट चैप्टर कंप्लीट करेंगे, जैसे कि हम लोग वेव कंप्लीट किए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किए, साउंड कंप्लीट किए, तो उसके सारे क्वेश्चन किए, ऑलमोस्ट अस्सी नब्बे क्वेश्चन हम लोगों ने प्रैक्टिस भी कर लिए। एकदम लेटेस्ट पैटर्न पे चल रहा है, चाहे आपका टीसीएस हो, चाहे कोई भी कंडक्टिंग एजेंसी बॉडी होगी, आपका एकदम लेटेस्ट पैटर्न पे, चाहे अभी एसएससी का पेपर देख लो आप, एमटीएस में, एमटीएस बोल रहा हूँ, एसएससी जीडी के देख लो, यहाँ से क्वेश्चन आए थे और बना कि नहीं बना आपके, सीजीएल में देखो अभी आया था, बना कि नहीं बना, ठीक है भाई। और सभी को मेरे तरफ से जय गुरु भाई। और देखिए एक चीज़ तो ये, मैं और कुछ चीज़ें लिख दिया हूँ ताकि आपका टाइम कम ले सकूँ और बहुत जल्द क्लासेस भी स्टार्ट कर दूँ। चलिए एक चीज़ और मैं बताऊँ कि भाई ये ग्रुप ज्वाइन कर लेना आप सभी को। देखिए फोकस स्टडी विद अभी के नाम से आपको सर्च करना टेलीग्राम में, जो कंटेंट होगा, जो अपडेट होगा, सब कुछ करंट अफेयर जो लेटेस्ट पैटर्न पे आपके रेलवे के अकॉर्डिंग, वो सारी चीज़ें यहाँ भी मैं शेयर कर देता हूँ, ठीक है भाई। उसके बाद ऑल ऑलमोस्ट छः सौ अस्सी, छः सौ सत्तर के आसपास स्टूडेंट्स हैं, तो आप लोग इसको ज्वाइन करिए। और देखिए जो प्लेलिस्ट की बात कर रहा था मैं, आपको rrb alp 2023 के नाम से प्लेलिस्ट मिलेगी, जहां पर आपको ये फिजिक्स का सेक्शन मिलेगा। इस फिजिक्स के प्लेलिस्ट, इस प्लेलिस्ट के अंदर एक और प्लेलिस्ट मैं बना रखा हूं एकदम सेपरेट वे में कि फिजिक्स को वहां से लगड़ दीजिए, एकदम यकीन मानिए सर लगड़ दीजिए। कोई कोई भी एग्ज़ाम होगा ना, आप जाके के बैठिएगा, स्टेट का हो चाहे रेलवे हो, एसएससी जेई हो, सीडीएस हो, देखिए मैं यहाँ आपको कह रहा हूँ यूपीएससी तक की चीज़ें आपके कवर होगी।
पीसीएस तक की चीज़ें यहाँ से आपकी कवर होगी भाई, ठीक है। engineering drawing भी मैं आपको कर रहा हूँ, आपका साथ क्लास ले चुका हूँ। अब बचा हुआ एक पे-, पेंसिल और एक आपका ड्राइंग शीट। ये जैसे हम लोग ख़त्म करेंगे सर, पेंसिल एक अच्छा इंपॉर्टेंट है, ड्राइंग शीट भी एक अच्छा इंपॉर्टेंट सेक्शन बचा हुआ है और हम लोग फर्स्ट टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे। देखिए engineering drawing में तो छः टॉपिक हमें पढ़ना है, जिसमें अगर बात कर ली जाए तो एक ऑक्यूपेशनल सेफ्टी और ज्योमेट्रिकल फिगर, ये दोनों उतना ईजी मतलब हार्ड है नहीं। देखिए ज्योमेट्रिकल फिगर क्या पूरा मैथ है, तो उसमें मेन चार टॉपिक था इंजीनियरिंग है मतलब engineering drawing में, जिसमें एक बहुत अच्छा टॉपिक हम लोग कंप्लीट कर लेंगे दस वीडियो के अंदर में। सोच सकते हैं दस वीडियो में मैं आपको पूरा का एक टॉपिक कंप्लीट कर रहा हूँ, किस लेवल की कंटेंट दे रहा हूँ। देखिए बात यही है कि फ्री और यूट्यूब पे और छोटा चैनल है तो थोड़े से लोग समझ नहीं पा रहे चीज़ों को भी। और जैसे मैंने आपको बताया 2018 में खुद सेलेक्ट हुआ, सी बी टी वन में क्वालिफाई किया, C B T two select, अ, क्वालिफाई किया, साइको क्वालिफाई करके आपके साथ मैंने मिल करके आपको कई सारी कंटेंट दी और कई लोगों के साथ में सेलेक्ट भी हुए, तो उसका फ़ायदा आपको मिलेगा सर। देखिए केमिस्ट्री की भी वीडियो है, बायो की भी है, ये सारी चीज़ें हम फिर से स्टार्ट करेंगे एकदम अपडेटेड कंटेंट के साथ, लेकिन ये चीज़ को अभी ज़रूर करिएगा आप लोग। चलिए आज हम लोग क्या करने वाले हैं इस पे हम लोग अब आ जाते हैं। देखिए आज हम लोग का जो टारगेट होगा कॉन्वेक्स मिरर को ख़त्म करना है सर, किसी तरह से। उत्तल दर्पण हिंदी में कहेंगे, हिंदी वाले भाई बहुत थोड़े से नाराज़ नहीं मिल रहे हैं मुझे से। दूसरी बात मैग्नीफिकेशन पावर देखेंगे, आवर्धन क्षमता, और उसके बाद रे, रे डायग्राम। और रे डायग्राम किसका, तो हम लोग देखेंगे कॉन्केव मिरर। ये रे डायग्राम इसीलिए ना सर कि देखिए हमने पूरा कंप्लीट क्या क्या किया, कॉन्केव मिरर, मिरर में तो हम लोग प्लेन मिरर भी कंप्लीट किए, समतल दर्पण और कॉन्केव मिरर पूरा कंप्लीट कर लिया। हमने आपको बताया कि इन्फिनिटी में करेंगे तो फोकस में इमेज बनेगा, रियल बनेगा या फिर इन्वर्टेड बनेगा या फिर सीधा बनेगा या फिर वर्चुअल बनेगा, बड़ा बनेगा छोटा बनेगा। मैंने बोला, मैंने दिखाया, मैंने समझाया। अब प्रैक्टिकली वे में मैं आपको खड़ा करके भी दिखा दूंगा कि जो बातें मैंने की सर वो देखिए रे डायग्राम में, बस यही चीज़ है। तो स्टार्ट ही क्लास की यहाँ से होगी, फिर इसको करेंगे और फिर मैग्नीफिकेशन पावर कर लेंगे। और देखिए एक मोटिवेशन भाई आपसे मुझे चाहिए, बस मोटिवेशन इन द सेंस क्या करना है आपको भाई, वीडियो को लाइक करना चाहिए, आपको करना भी चाहिए, जो लेवल पर मैं कंटेंट आपको दे रहा हूँ शेयर करना चाहिए, दोस्तों तक आपको शेयर करनी चाहिए, अपनी जिस भी ग्रुप में ज्वाइन किए हुए हो। जब फ्री का कोई बंदा इतना जब आपके साथ मेहनत कर रहा हो, अगर आप इतना मेरे को सपोर्ट करते हैं तो मैं टेन टाइम्स और, ठीक है ना, हंड्रेड टाइम्स मैं आपको और भी कंटेंट में क्वालिटी देने की पावर रखता हूँ भाई, ठीक है। तो चलिए देर किए बिना स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, और आप सभी को मेरे तरफ से जय गुरु है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो चलिए रे डायग्राम को देखते हैं। देखिए हमने कल क्या देखा था सर, कल हमने देखा था कॉन्केव मिरर। कॉन्केव मिरर में मैंने आपको क्या-क्या चीज़ें बताया था, तो उसको ही मैं अभी आपको रे डायग्राम से समझाऊंगा। सबसे पहले मैंने आपको इमेज की जो फॉर्मेशन कराई थी वो मैं क्या बोला था कि जब हम लोग इन्फिनिटी में खड़े हो रहे थे तो इमेज हमारी कहाँ बन रही थी, फोकस पे बन रही थी, ठीक। दूसरा हमने देखा कि जब हम फोकस पे खड़े हो रहे थे तो हमारी इमेज कहाँ बन रही थी, इन्फिनिटी पे। फिर थर्ड हमने देखा कि जब सेंटर पे खड़े हुए तो हमारी इमेज कहाँ बनी, सेंटर पे, ठीक। फिर फोर्थ में हमने देखा कि जब हम इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में खड़े हो रहे थे तो हमारी इमेज कहाँ बन रही थी। तो देखिए सिंपल सा, अगर नहीं भी याद आ रहा तो मैं आपको ट्रिक से याद करवा दे रहा हूँ, ये ट्रिक भी याद रखिएगा। इन्फिनिटी खड़े होते हैं तो कहाँ इमेज बनता है, फोकस पे, ठीक है। और सेंटर पे खड़े होते हैं तो कहाँ बनता है, सेंटर पे। तो फोकस और सेंटर के बीच में हमारी इमेज बन रही थी। उसी प्रकार फिफ्थ पोजीशन में अगर हम बात कर ले, जब हम सेंटर एंड फोकस के बीच में खड़े हो रहे थे तो हमारी इमेज कहाँ बन रही थी, सेंटर की कहाँ पर बनेगी, सेंटर पे। फोकस की इमेज कहाँ बनेगी, इन्फिनिटी पे। तो सेंटर की सेंटर में एंड फोकस की इन्फिनिटी, मतलब सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में बन रही थी। और आखिरी जो पोजीशन थी फोकस एंड पोल के बीच हम लोग खड़े हो रहे थे तो बिहाइंड दी मिरर बात हो रही थी आपकी इमेज की। ये क्लियर था, इतना सब कुछ था। साथ के फिर हमने देखा क्या था, नेचर देखा था हमने। देखिए नेचर की अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, नेचर की हमने क्या बात की थी, रियल बात कर रहा था हमने। फिर हमने आपसे बात किया था रियल के अगर कोई भी चीज़ रियल थी तो वो हमें कैसी लगती है, इन्वर्टेड लगती है। इन्वर्टेड बोले तो उल्टा, रियल बोले हिंदी में तो वास्तविक। फिर हम लोग क्या देखे थे कि कोई भी चीज़ जो इरेक्ट होती है, यानी कि कोई भी चीज़ जो सीधी होती है वो हमें कैसी लगती है, काल्पनिक, यानी कि वो कैसी लगती है, वर्चुअल। तो ये ही चीज़। और फिर हमने देखा किसी की साइज जो थी इमेज की वो बड़ी बन रही थी, जो ऑब्जेक्ट की साइज थी, मतलब आप जो हाइट के थे इस कॉनकेव मिरर में क्या हो रहा था, आपका हाइट अधिक बड़ा दिख रहा था। तो कभी आप ऐसे जगह यहाँ पे कोई ऐसा पोजीशन आप लोकेट कर रहे थे, वहाँ पे खड़े होने पर आपकी इमेज एकदम बराबर बन रही थी, और कहीं आपका एक ऐसा इमेज भी बन रहा था जहाँ आपकी इमेज जो आपकी जो हाइट थी वो इमेज की हाइट आपकी छोटी बन रही थी। तो लार्ज और स्मॉल साइज बन रहा। ये अब मैं आपको यहाँ पे रे डायग्राम में प्रूव करवाऊंगा, मैं आपको खड़ा कराऊंगा। इस देखिए ये सेक्शन को लूँगा, ये सेक्शन को लूँगा तो चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। इसको आप खुद से कर लीजिएगा। देखिए यहाँ तो ये काफ़ी इजी होगा बनाना, लेकिन इसमें क्लैरिटी नहीं आएगी, इसमें आपको क्लैरिटी आएगा, इसलिए मैं ये लूँगा। और ये भी मैं आपको समझा दूंगा बिहाइंड द मिरर कैसे बनेगा। फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि रियल बनता है कैसे, सीधा कैसे होगा, उल्टा कैसे होगा, छोटा बड़ा, ये सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। इतना समझ में आ गया कि रे डायग्राम क्यों कर रहे हैं, ये आपको मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ, एक प्रैक्टिकली आपको कंसेप्ट आपको मिल जाए इसके लिए बस। तो सबसे पहले हम लोग क्या बनेंगे सर, एक कॉनकेव मिरर बना लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग एक कॉनकेव मिरर बनाएंगे, क्योंकि बात हम लोग क्या कर रहे हैं, कॉनकेव मिरर, क्योंकि हम लोग पढ़े ही क्या है तो कॉनकेव मिरर पढ़े। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कॉनकेव मिरर के लिए एक साइड पॉलिश्ड करेंगे, ठीक है भाई। तो हमने एक साइड पॉलिश कर लिया। जस्ट इसके एकदम बीचों बीच हम लोग क्या करेंगे, एक लाइन गुजारते हैं। इस लाइन को हम लोग क्या कहते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। इसको लिख रहे हैं प्रिंसिपल एक्सिस, पी ए मतलब क्या हो गया, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक। ये जो पॉइंट होगा इसको हम क्या नाम देते हैं, पोल। और पोल और फोकस के बीच की जो दूरी होती है उसको हम क्या कहते हैं, फोकल लेंथ। और पोल और फोकस की जितनी दूरी होती है उतनी ही दूरी पे आपका सेंटर होता है, यानी कि यहाँ कहीं ना कहीं सेंटर होगा। इधर माइनस इन्फिनिटी आप देते हैं और इधर आप पॉजिटिव इन्फिनिटी नाम देते हैं।
ये आपको क्लियर है यहाँ तक कि नहीं? देखिए हो सकता है ये जो मैं प्रूव करूँगा कि आपको मैं अभी आपको खड़ा करूँगा इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में, ठीक है, और आपकी इमेज बनती हुई दिखेगी फोकस और सेंटर के बीच में, ठीक। और यहाँ पर जो हम लोग कल नेचर देखें तो उसको भी देखेंगे क्या वो नेचर सही में बन रहा है कि नहीं बन रहा। लेकिन देखिए यहाँ एग्जैक्ट हो सकता है थोड़ा सा ऊपर नीचे आ जाए, क्योंकि देखिए एक तो ये जो प्रिंसिपल एक्सिस एकदम मिरर के बीचों बीच से गुजरनी चाहिए थी, तो ये शायद थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है क्योंकि स्केल वगैरह है नहीं भाई अभी, ठीक है। पोल एकदम मिडिल में होना चाहिए और पोल और फोकस के बीच की जो दूरी है उतने ही दूरी पे आपका सेंटर भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थोड़ी सी मेजर, मेजरमेंट में आप मायने मत रखिएगा, माइंड मत कीजिएगा। चलिए हम आपको खड़ा करते हैं यहाँ पर इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में। ये मान के चलते हैं हम खड़े हैं यहाँ पर, मैं ही खड़ा होता हूँ, आपको क्यों खड़ा करूँ, यहाँ पे मैं खड़ा हो गया हूँ, ठीक है। हमारी इमेज कहाँ पर बनेगी, सबसे पहले ये बताइए मैं खड़ा कहाँ हूँ, इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में। इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में खड़े हूँ तो इन्फिनिटी की इमेज कहाँ, फोकस पे, सेंटर की इमेज कहाँ, सेंटर पे, यानी कि फोकस और सेंटर के बीच में हमारी इमेज बनेगी, मतलब यहाँ पर हमारी इमेज बननी चाहिए। अब पहले मुझे ये बताइए कि जब हम इन्फिनिटी और सेंटर पे जब खड़े होते हैं, ठीक है, इन्फिनिटी और सेंटर पे जब हम लोग खड़े होते हैं सर, तो पहले नेचर हमें बताइए कैसा होता है। तो हमने आपको क्या बताया था, नेचर की बात कर ले अगर, ठीक है, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ नेचर कैसा होगा। इन्फिनिटी और सेंटर पे खड़े होते हैं तो हमारी नेचर कैसे होती है, आ, सबसे पहले ये बताइए कि इमेज कहाँ बनेगा, सेंटर और फोकस के बीच में बनेगा सर। दूसरी चीज़ वो कैसे बनती है, सीधी या उल्टी, तो आप क्या कहेंगे, इन्वर्टेड, यानी कि ये हिंदी में होता है उल्टी, उल्टी मतलब उल्टा, और उल्टा चीज़ हमें कैसा लगता है, रियल। और आ, सिंपल सी बात है, इसको हम रियल का मतलब क्या है कि हम इसे पर्दे पर उतार सकते हैं। और साथ के साथ वो साइज कैसी बनती है, तो जैसे जैसे हम मिरर के पास जाएंगे, ठीक है, वैसे वैसे हमारी इमेज क्या होगी, मिरर से दूर जाती जाएगी और साइज भी बड़ी होती जाएगी। लेकिन जब हम इन्फिनिटी में और सेंटर के बीच में जब खड़े थे तो जो इमेज बन रही थी, वो जो इमेज बन रही थी वो ऑब्जेक्ट की साइज से क्या बन रही थी, छोटी बन रही थी, मतलब स्मॉल इन साइज, ठीक, यानी कि छोटी इमेज बनेगी। छोटी इमेज मतलब कि मैं यहाँ जो खड़ा हूँ, ये जो हाइट आपको दिख रहा मेरी, ठीक है, मान के चल रही ये हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है, यानी कि मेरी हाइट है ये पाँच सेंटीमीटर, तो जो इमेज बनेगी वो पाँच सेंटीमीटर से छोटी बनेगी, दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, फोर पॉइंट फाइव, कुछ भी हो, वो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से वो छोटी बनेगी। ये नेचर है। अब मैं ये आपको प्रूव करूँगा रे डायग्राम से। यहाँ से कोई एक वेपर लाइट मान के चलते हैं, सूर्य की रोशनी ही आ रही है, सूर्य भगवान को ही लेते हैं, ठीक है, इससे बड़ा वेपर लाइट तो होगा नहीं। इस प्रकार से यहाँ से मेरे सर पे लाइट आएगी और सर से लाइट जैसे पड़ेगी तो वहाँ से रिफ्लेक्शन होगा। तो एक लाइट यहाँ से आया, ठीक है, यहाँ पर आया, इधर से मेरे ऊपर आ रही है, इधर से भाई, इधर से पूरी लाइट जा रही है ना, इधर से पूरी आ रही है मेरे ऊपर लाइट, पूरा जगह फैल रहा हो सूर्य की किरण, तो यहाँ से आई और एक लाइट इस प्रकार से आई, ठीक है, कॉनकेव मिरर पे मेरे सर से टकराने के बाद।
तो ये देखिए, ये जो लाइट आ रही है, पहले ये बताइए ये मुख्य अक्ष, ये आपका क्या है, ये प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस के समानांतर है या नहीं? तो ये बिल्कुल प्रिंसिपल एक्सिस के समानांतर है। तो हमें ये बताइए प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जब कोई लाइट कॉनकेव मिरर पे आती है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो कहाँ से गुजरती है? तो फोकस से गुजरती है। तो बस फोकस से आप इसको क्या करें, गुजार दें, कुछ नहीं करना आपको, बस फोकस से आपने इसको निकाल दिया लाइट को, ठीक। अब एक लाइट आप लाए, मान के चलते मैं एक लाइट लाया हूँ यहाँ से, और मैं जो लाइट लाया हूँ यहाँ से, कहाँ से फोकस में एक लाइट आई इस प्रकार से जो फोकस से निकली है, ठीक है, इस प्रकार से फोकस से निकली है। तो देखिए फोकस से जब निकलता है कोई भी लाइट रे तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो कहाँ से जाएगा, तो जो प्रिंसिपल एक्सिस है उसके समानांतर निकल जाएगी इस प्रकार से, ठीक है। ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस के समानांतर यानी कि पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। ये क्या था आपका प्रिंसिपल एक्सिस था, ये जो आप देख रहे हो ये प्रिंसिपल एक्सिस है, इसके देखिए दोनों इसके पैरेलल ये निकल गई कि नहीं गई, निकल गई। अब इमेज कहाँ बनेगा हमें ये बताइए। तो जहाँ पर लाइट क्या करती है, दोनों लाइट, यानी कि एक लाइट ये हो गया आपका, ठीक है, जो मुख्य अक्ष के यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आई, ठीक है, ये वाला लाइट हो गया है आपका वन, मैं दे रहा हूँ इसको, और दूसरा आपका ये था जो आपके फोकस से गुजरी और फिर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होके निकल गए, यानी कि मुख्य अक्ष के समानांतर निकल गए, तो ये आपका दूसरा रे हो गया। तो पहला और दूसरा रे कहाँ कट गया आफ्टर रिफ्लेक्शन, यहाँ कट गया, तो आपकी जो इमेज बन रही है यहाँ बन रही है। अब देखिए, अब ये जो इमेज बन रही है यहाँ पे बन रही है, मतलब ये आपका इमेज इस प्रकार से आपका दिखेगा, ये रहा इमेज। अब आप सोच रहे होंगे सर यहाँ इसका नेचर तो उल्टा होता है, यहाँ उल्टा आ गया, आप इसको देख करके उल्टा बना दिएँगे। नहीं जी, देखिए क्या होता है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर जो भी इमेज बनेगा वो क्या होता है, इमेज सीधा होता है। तो देखिए अब वो इमेज ऊपर कब बनेगा, जब लाइट क्या मिलेगी, जैसे कि आफ्टर रिफ्लेक्शन लाइट यहाँ नीचे मिली तो यहाँ पर इस प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर मिलेगी तो वो इमेज सीधा बनेगा। और अभी मैं आपको दिखाऊंगा एक केस यहाँ पर हम लोगों का क्या बनता था, सीधा बनता था, उसको मैं दिखाऊंगा अभी। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि रियलिटी देखिए, प्रैक्टिकली देखिए, ये समझ में आया। तो ये इमेज कहाँ बन, ये लाइट जो मिल रही थी कहाँ, इस प्रिंसिपल एक्सिस की, ये जो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे मिली, इसलिए हमने उल्टा बनाया। तो एक तो ये उल्टा मैंने प्रूव कर दिया, और अगर मैं आपको इन्वर्टेड कर दूँ तो इन्वर्टेड चीज़ें, उल्टी चीज़ें हमें क्या लगती है, रियल लगती है। तो देखिए ये जो इन्वर्टेड हो गया भाई, क्लियर हो गया। अब देखिए हाँ इन्वर्टेड, अच्छा इन्वर्टेड ये तो हो गया ना क्लियर। उल्टी चीज़ें हमें क्या लगती है, रियल, तो इन्वर्टेड है भाई, उल्टी बनी है तो वो क्या हो गया, रियल इमेज होगी। अब साइज हमें प्रूव करना है स्मॉल हुआ कि नहीं। अब आप इसका साइज देखिए, ये जो साइज है, ये साइज क्या होगा, एच आई मतलब हाइट ऑफ इमेज। अब ये देखिए साइज कितना छोटा, ये साइज था आपका, और इमेज जो बना है आपका ये बना। देखिए साइज छोटा हुआ कि नहीं हुआ। तो आपको मैंने यहाँ प्रूव किया, जो मैं नेचर आपको बताया था कि इन्फिनिटी और पहला मैं क्या प्रूव किया कि अगर हम आपको इन्फिनिटी और सेंटर के बीच खड़े करेंगे तो इमेज आपका फोकस और सेंटर के बीच में बनेगा। देखिए इमेज कहाँ बना, फोकस और सेंटर के बीच में बना कि नहीं आया, इसके जस्ट बीच में बना है।
कहीं ना कहीं बना, मतलब कहीं ना कहीं मतलब फोकस और सेंटर के बीच में कहीं बना है, ठीक। फिर इसका नेचर भी मैंने प्रूव किया कि ये उल्टा बनेगा, तो देखिए उल्टा भी बना, और उल्टा चीज़ क्या होता है, रियल होता है, और फिर छोटा बनेगा साइज में, ये भी मैं आपको प्रूव कर दिया। अब मैं आपको एक और प्रूव करता हूँ, ये आप खुद से बना लेंगे भाई, देखिएगा कमेंट करिएगा, अगर नहीं बनेगा तो मैं कर दूँ ये, लेकिन बना लोगे आप। ये मैं आपको दिखाता हूँ सीधा इमेज और कैसे बिहाइंड द मिरर बनेगा। तो अब हम लोग रे डायग्राम बनाएंगे, जो आपको मैंने बताया कि मैं अब आपको पोल और फोकस के बीच में खड़ा करूंगा, ठीक है। जैसे देखिए ये आपका पोल है और ये आपका फोकस है, ये आपकी कौन सी लाइन है, तो हम इसे क्या कहते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, यानी कि मुख्य अक्ष, ठीक है भाई। इसे हम क्या कहते हैं हिंदी में, मुख्य अक्ष। तो देखिए ऑब्जेक्ट हम लोग कहाँ रखें, पोल और फोकस के बीच में, मतलब हम यहाँ पे खड़े हुए हैं। हमारी इमेज कहाँ बनेगी, बिहाइंड द मिरर, यानी कि इस साइड हमारी कहीं इमेज बनेगी, या तो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बनेगी या फिर प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगी। लेकिन ये मैंने कल बता दिया कि ये प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बनेगी कि नीचे बनेगी। तो हमें पता है सर, कल हमने पढ़ लिया है कि फोकस और पोल पे जब भी हम खड़े होंगे तो हमारी इमेज कहाँ बनती है, बिहाइंड द मिरर, और सीधी बनती है। सीधी बनने का मतलब ये है, देखिए सीधी बनेगी मतलब ये है कि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बनेगा, नीचे नहीं बनेगा। मतलब जब हम रे डायग्राम बना रहे होंगे, लाइट यहाँ से जो भी कहीं से भी गुजारेंगे, सेंटर से, इन्फिनिटी से, फोकस पे या पोल से, तो जो लाइट मिलेगी सर वो इस प्रिंसिपल एक्सिस के कहाँ मिलेगी, ऊपर मिलेगी। ये क्लियर है। और सीधी चीज़ें हमें वर्चुअल मालूम होगी, और जो इमेज बनेगी साइज वो वो बड़ी बनेगी। यानी कि ये जो हम यहाँ पर अभी इतना जो हमारा इमेज ऑब्जेक्ट, यानी कि हम जो खड़े हैं ये हाइट पे, हमारी जब इमेज बिहाइंड द मिरर बनती है वो हमें क्या दिखाएगी, इतनी बड़ी या इतनी बड़ी या इतनी बड़ी, मतलब इससे तो बड़ी बनेगी। ये क्लियर है भाई। तो चलिए आपको मैं सबसे पहले एक लाइट रे निकाल रहा हूँ यहाँ से, कहाँ से, तो यहाँ से एक, यहाँ से सूर्य की किरण है भाई, आपको पता है लाइट मेरे सर पे गुजरेगी इधर से, कहीं ना कहीं से सूर्य भगवान से कि लाइट पूरी वर्ल्ड में ही फैल रही है। तो मेरे आई इधर से लाइट आ रही है, पूरी लाइट इधर से आ रही है, ठीक है, इधर से भी लाइट आ रही होगी, ठीक है। रिफ्लेक्शन इधर से गया, यहाँ से बाहर हम लोग पढ़े ना रिफ्लेक्शन, यहाँ से टकरा के फिर से यहाँ आएगी। तो यहाँ से मान के चल रहे कि एक लाइट आई एकदम इस प्रकार से, तो ये जो लाइट आई है क्या है, ये प्रिंसिपल एक्सिस के समानांतर आई है। तो ये कहाँ से रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से निकलेगी, तो ये लाइट इधर से निकल गई, ये आपका लाइट ये निकल गया, ये इधर से, ठीक है। ये मैं आपको निकलते हुए, ये रिफ्लेक्शन वाली एरो है, ये लाइट इधर से निकल गई इसे टकरा के, ठीक। अब मैं एक क्या काम करूँगा, अब मैं आपको यहाँ से एक लाइट गुजारूंगा। कहाँ से मैं गुजारूंगा, तो मैं आपको अब गुजारता हूँ लाइट फोकस से या फिर सेंटर से। चलिए मैं आपको सेंटर से निकालता हूँ, क्योंकि फोकस तो मैंने आपको एक बार दिखा दिया है। अब मैं आपको निकालता हूँ सेंटर से, मैं रेड कलर ले रहा हूँ। देखिए इधर से आई एक लाइट, इस प्रकार से सेंटर से आई, ये गया यहाँ पे, ठीक, ये इस प्रकार से गया कॉन्केव मिरर के पास। अब यहाँ से टकरा के ये इसी पाथ से निकलेगी, ठीक है। सेंटर से जो भी प्रकाश किरण निकलेगी वो कहाँ से निकलती है, आफ्टर रिफ्लेक्शन सेंटर से गुजरती है। प्रिंसिपल एक्सिस के समान, सॉरी, जो भी प्रिंसिपल एक्सिस के समानांतर कोई भी प्रकाश किरण आफ्टर रिफ्लेक्शन वो क्या होती है, फोकस से निकलती है। मैंने निकाल दिया फोकस से। अब इमेज कहाँ बनेगा भाई, इमेज कहाँ बनेगा? ये दोनों लाइट, ये आपका पहला था, मैं ब्लू कलर से दिखा दूँ, ये आपकी पहली लाइट थी, ठीक है, और ये निकलने के बाद ये पहली लाइट थी ये, और ये आपकी क्या थी, ये दूसरी थी, थी ना ये दूसरी लाइट। तो ये इमेज कब बनती है, ये पहली यानी आफ्टर रिफ्लेक्शन ये वाला लाइट, और ये आफ्टर रिफ्लेक्शन तो यहीं से निकला है, सी से ही गुजर गया, तो ये मिलेगा जहाँ वहाँ पर इमेज बनेगा। तो ये तो एकदम इस प्रकार से निकल गया और ये भी इस प्रकार से, तो ये दोनों पैरेलल निकल रहा है, तो ये कभी मिलेगी? दो समानांतर रेखा कभी नहीं मिलती है, हमने आपको पहले भी बताया था। तो ये तो मिल ही नहीं रही है, तो आखिर इमेज कहाँ बने, मुझे ये बताइए। बड़ी दुविधा वाली बात है भाई। उसी प्रकार अगर हम आपको बताएं तो देखिए, हम यहाँ आपको एक चीज़ लिखे हैं, क्या, वर्चुअल, आभासी, यानी कि इसे हिंदी में और एक नाम बोलते हैं काल्पनिक। काल्पनिक इमेज बनेगी जिसे हम क्या करते हैं, पर्दे पर नहीं उतार सकते हैं, रियल बातें नहीं है, ये काल्पनिक बात है, इसलिए हम इसे पर्दे पर नहीं उतारते। तो देखिए किस प्रकार से काल्पनिक है। ये लाइट रे को हम इधर निकाल रहे हैं, ठीक है, पहले हम इसको निकालते हैं रेड वाला को। ये आपकी लाइट रे इधर आएगी, कहीं ना कहीं इस प्रकार से जाएगी, ठीक है, इस प्रकार से हम इसको खींच दिए। अब देखिएगा जादू, ये भी लाइट जो ब्लू वाली ब्लू वाली थी इस प्रकार से गई, इस प्रकार से आएगी आएगी आएगी, और ये जाके यहाँ कहीं ना कहीं यहाँ पर मिल गई है, ठीक है। तो जो आपकी जो इमेज इधर आपको इसलिए बिहाइंड द मिरर मिलती है क्योंकि हम लोग क्या किए, इस लाइट को ज़बरदस्ती इधर से निकाले और इसको मिलाए, क्योंकि ये तो मिलेगी नहीं भाई आफ्टर रिफ्लेक्शन। तो मैंने इसको यहाँ पर ज़बरदस्ती मिलाया और अब जाके हमारी इमेज यहाँ पर इतनी बड़ी सी स्मार्ट रूप से, मैं तो हूँ ही, ठीक है ना भाई, मजाक कर रहा है। तो इस प्रकार से हमारी इमेज बनती हुई आपको दिखाई पड़ेगी। तो देखिए बिहाइंड द मिरर, मिरर के पीछे कैसे बन गया ये मैं आपको पता चल गया, प्रूव कर दिया हूँ। इमेज सीधे बनेगा, देखिए ये प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बना तो ये सीधा बना कि नहीं बना। फिर देखिए मैंने, अच्छा सीधी चीज़ें क्या होती है, वो वर्चुअल लगती है, यह हो गया। अच्छा ये वर्चुअल क्यों हुआ ये आपको समझ में आया, ये हमने इसको ज़बरदस्ती इस लाइट को खींच करके मिला, इसलिए आभासी, इसलिए हम तो इसे पर्दे पर इस इमेज को उतार ही नहीं सकते, समझ में आ गया। अब रियल क्या हुआ था, अभी आपको मैं जो अभी यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट। ये जो इमेज बनी थी आपको यहाँ पर देखिए, यहाँ भी मैं आपको जब खड़ा किया था कहाँ पे, इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में, तो यहाँ आपकी इमेज कैसी बन रही थी, यहाँ पे रियल बन रही थी। तो रियल क्यों बन रही थी, क्योंकि ये इमेज खुद आकर के मिल रही थी। देखिए पहला लाइट यहाँ पे था और दूसरा लाइट यहाँ पे आके, ये दूसरी वाली लाइट यहाँ आके मिली, ठीक है, पहली और दूसरी लाइट यहाँ मिली, तो ये खुद से मिली है। और यहाँ मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ ज़बरदस्ती इसको मिलाया है, अब बताइए क्लियर हुआ कि नहीं? रियल और वर्चुअल की बात है। अब लार्ज तो आपको साफ साफ दिख ही रहा, तो रे डायग्राम आपका क्लियर हो गया यहाँ पे। I don't think कि आपको अब कोई डाउट बचा होगा। हाँ भाई चलिए, तो अब हम लोग कॉन्वेक्स मिरर स्टार्ट करें, उत्तल दर्पण। रे डायग्राम क्लियर हुआ कि नहीं? बिहाइंड द मिरर वाला एक टफ था और बाकी रे डायग्राम तो अब आप बना लोगे खुद से ही। चलिए अब ये भी क्लियर है आपको, आप ये नहीं बोल सकते कि सर आप हमको रटा दिए काल्पनिक या रियल या वास्तविक या सीधा या बड़ा, नहीं बोल सकते। बिहाइंड द मिरर तो बना तो कैसे बना, ठीक है, सब चीज़ दिखाएं आपको। अब चलिए कॉन्वेक्स मिरर के पास चलते हैं। कॉन्वेक्स मिरर तो आप पहचान लेंगे ना, हमने सिखाया था आपको। तो कॉन्वेक्स मिरर में क्या होता था, जो इसकी पॉलिश्ड सरफेस जो होगी वो क्या होगी, अंदर साइड में होगी, ठीक है। अंदर साइड मतलब क्या हो, जो केव लाइक स्ट्रक्चर बनता है, केव जहाँ पे होगा वहाँ पे, क्योंकि कॉनकेव में केव था तो उधर लाइट इन करेगी, ठीक है। चलिए हम आपको यहाँ समझाते हैं फिर से। कॉन्वेक्स मिरर है, ठीक है। तो सबसे पहले मिरर में क्या था, था सर, कोई एक चूड़ी हम लोग ले रहे थे और उसके हाफ पार्ट को क्या कर रहे थे, काट करके हटा रहे थे, और ये जो बन रहा बच रहा था आपका, इसे हम क्या कर रहे थे, मिरर कर रहे थे। अब इसका या तो आप अंदर पॉलिश करेंगे या फिर इस साइड पॉलिश करेंगे, ठीक, ये आपको समझ में आ गया। तो हम लोग सबसे पहले कॉन्वेक्स मिरर को समझ, इसका फिगर बनाते हैं, ठीक। अब देखिएगा हम बना रहे हैं आपका। अच्छा कॉन्वेक्स मिरर मैं छोटा सा बना के आपको यहाँ पे क्लियर कर दूँ ताकि यहाँ फ्रेश फ्रेश मैं आपको समझा सकूँ। देखिए कॉन्वेक्स मिरर बना रहे हैं हम लोग। अब देखिए, अब मुझे ये बताइए, ये मिरर तो अभी बना नहीं है भाई, ठीक है, और अभी ये कॉनकेव भी हो सकता है, कॉन्वेक्स भी हो सकता है। बस हम इसको क्या करेंगे, पॉलिश्ड करने के अकॉर्डिंग इस पर हम डिसाइड करेंगे कि ये कॉनकेव होगा कि कॉन्वेक्स होगा। तो हम क्या किए, इसके अंदर पॉलिश्ड कर दिए, ठीक है, अंदर हमने क्या कर दिया, पॉलिश्ड कर दिया इस प्रकार से ब्लैक कलर से। तो अब ये जो मिरर बन गया है, अब ये तो मिरर बन गया, अब ये कौन सा मिरर बन गया, तो ये आपका कॉन्वेक्स मिरर बन गया। अब ये कॉनकेव नहीं होगा क्योंकि केव नहीं, क्योंकि केव साइड तो हम इसको पॉलिश कर दिए, तो अब हम लोग खड़े कहाँ होंगे, इसके बाहर साइड में, उठे हुए साइड में खड़े होंगे, इसलिए कॉन्वेक्स को नाम भी देते हैं उत्तल दर्पण, ठीक। एक तरह से भी हम इस तरह से भी फिगर बना सकते हैं, इसके अंदर साइड हम पॉलिश कर दिए, ठीक है, तो ये भी आपका क्या होगा, कॉन्वेक्स होगा, ठीक है। क्यों, क्योंकि देखिए अब लाइट किधर आएगी, इस साइड आएगी लाइट, और इधर कहाँ, इसमें कहाँ आएगी, इसमें लाइट इस साइड आएगी, उठा हुआ साइड तरफ लाइट आ रहा है, ये भी देखिए उठा हुआ साइड आ रहा, तो उठा हुआ वाला साइड तरफ आ रहा तो ये क्या हो जाएगा, उत्तल दर्पण। तो इसका जो अंदर वाला साइड पॉलिश कर गया, मतलब हम लोग यहाँ पे खड़े नहीं होंगे, यहाँ पर भी खड़े नहीं होंगे, और अंदर साइड अगर हम लोग खड़े नहीं हो रहे थे, नहीं होंगे, तो वो क्या था, कॉनकेव था, तो जस्ट उसके अपोजिट क्या हो जाएगा, कॉन्वेक्स हो जाएगा। ये क्लियर हो गया। अब ये देखिए इमेज हमेशा जो हम बनाएंगे आपको यही बनाएंगे, क्यों, क्योंकि जब भी पूरा लाइट चैप्टर में जो भी हम लोग खड़े होंगे हमेशा लेफ्ट साइड में ही खड़े होंगे, चाहे आप लेंस पढ़िए चाहे मिरर पढ़िए, कॉनकेव पढ़िए कॉन्वेक्स मिरर पढ़िए, चाहे कॉन्वेक्स लेंस पढ़िए चाहे कॉन्वेक कॉनकेव लेंस पढ़िए, जो खड़े होंगे लेफ्ट साइड में ही खड़े होंगे, ठीक है, राइट साइड नहीं खड़े होंगे, इधर कभी नहीं खड़े होंगे, इसलिए हम लोग ये इमेज नहीं कभी बनाएंगे। ये इसलिए लेते हैं ताकि हमें साइन कन्वेंशन ईजी हो। साइन कन्वेंशन भी अभी आज हमको आपका आपका क्लियर करना, ठीक है। चलिए अब फिगर बनाते हैं, अब आपको क्लियर हो गया होगा। ये सब चीज़ें हमने कल किया है भाई, मैं बस आपको अभी रिकॉल कराया। तो एक आपका कॉन्वेक्स मिरर, ये बहुत ईजी है आपका, बहुत ईजी से समझ भी आ जाएगा। इसके अंदर साइड हम लोग क्या किए, पॉलिश कर दिए, ठीक है, इस प्रकार से हम लोग पॉलिश कर दे रहे हैं।
ये आपका क्या हो गया, कॉन्वेक्स मिरर हो गया, ठीक है भाई। ये क्या हो गया आपका, कॉन्वेक्स मिरर। अब एक प्रिंसिपल एक्सिस लाइट लाइन यहाँ से निकलेगी आपकी, क्या हो गया, प्रिंसिपल एक्सिस, ये क्या हो गया आपका पी, ठीक। अब हमें ये बताइए, ये जो हम आपको बता रहे थे, कोई मिरर क्या होता है, सबसे पहले चूड़ी होती है और सेंटर क्या होती है इसके बीच में। तो ये जो चूड़ी फॉर्म होगा, यानी कि ये जो सर्कल बना रहा होगा, ये बनाएगा किधर, इधर या फिर इधर। सिंपल सा लॉजिक, इधर बनाएगा तो सेंटर भी क्या होगा, जस्ट इसके बीच में आएगी कहीं, तो यहाँ पर सेंटर इसका होगा कहीं ना कहीं, मान के चलते ये आपका सेंटर हो गया, ठीक। तो फोकस कहाँ होगा, यहाँ पे होगा, ये भी आपको पता है भाई। तो पोल और फोकस के बीच में जितनी दूरी उतनी दूरी फोकस और सेंटर के बीच में होती है, ये भी आपको पता है सर। तो पोल और फोकस के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, फोकल लेंथ। ये आपका क्या हो जाएगा इधर, पॉजिटिव इन्फिनिटी, और ये क्या हो जाएगा आपका, माइनस इन्फिनिटी। ये हो गया आपका क्लियर। अब हम यहाँ पर देखिए, हम लोग जो कॉनकेव पढ़ रहे थे वहाँ पे छः पोजीशन पढ़े। छः पोजीशन पढ़ने का मतलब क्या थे, कभी हम इन्फिनिटी में खड़े हो रहे थे तो कभी हम सेंटर पे खड़े हो जा रहे थे, तो कभी हम फोकस पे खड़े हो जा रहे थे, कभी हम इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में खड़े हो जा रहे थे, तो कभी सेंटर और फोकस के बीच में खड़े हो जा रहे थे, तो कभी फोकस और पोल के बीच में खड़े हो जा रहे हैं। लेकिन इस कॉन्वेक्स मिरर में सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे जो भी हम लोग खड़े होंगे, या तो इन्फिनिटी में खड़े होंगे या फिर इन्फिनिटी और पोल के बीच में, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर कहीं भी खड़े होंगे, मतलब दो पोजीशन बनेगा। एग्जैक्ट दो पोजीशन का मतलब ये है, या तो आप यहाँ इन्फिनिटी में कहीं पर खड़े होंगे या इन्फिनिटी और पोल के बीच में कहीं पर खड़े होंगे। क्लियर हो गया ये आपको बात। अब देखिए कॉन्वेक्स मिरर में क्या होगा, देखिए जो भी लाइट आएगी, यानी कि ये जो आप कॉन्वेक्स मिरर देख रहे हो, यहाँ पर आपकी जो लाइट आप इंसिडेंट करोगे इस प्रकार से, देखिए यहाँ से आपने लाइट इंसिडेंट किया एक, तो मुझे ये बताइए ये जो लाइट जा रही है सर, ठीक, ये मुख्य अक्ष के समानांतर गई है, गई है सर, तो हमें ये बताइए ये जब मुख्य अक्ष के समानांतर गई है तो ये इसको कहाँ से गुजरना चाहिए था, फोकस से गुजरना चाहिए, आपका फोकस है। लेकिन कॉन्वेक्स मिरर का नेचर क्या होता है, इसके ऊपर जब भी लाइट इंसिडेंट होगी तो ये राइट को क्या कर देती है, फैला देती है, फैला देती है। इट मीन्स ये क्या करती है, डाइवर्जिंग इसको मिरर कहा जाता है। कॉन्वेक्स मिरर को हम लोग क्या कहते हैं, डाइवर्जिंग मिरर, मतलब अपसारी दर्पण, यानी ये लाइट को फैला देगी, यानी कि ये लाइट इधर से आई और ये लाइट इस प्रकार से निकल जाएगी, ठीक है, टकराने के बाद, यानी कि आफ्टर रिफ्लेक्शन। ये जो लाइट आई इस प्रकार से, ठीक, ये लाइट क्या हुई, वापस निकल गई इससे टकराने के बाद। यानी कि कॉन्वेक्स मिरर को, कॉन्वेक्स मिरर की प्रॉपर्टी होती है, ये क्या करती है, लाइट को वापस भेज देती है, फैला देती है। उसी प्रकार यहाँ से एक और लाइट मैं यहाँ पे आपको डाला हूँ, ठीक है, तो ठीक इस प्रकार से ये आपको क्या करेगी, ये रिफ्लेक्ट कर देगी।
तो देखिए अब यहाँ पर अगर आप खड़े होंगे और यहाँ से आपने एक लाइट यहाँ से निकाला, इन्फिनिटी से निकाल दिया, और एक लाइट आप मान के चलते हैं कहीं से भी आप इधर से और एक लाइट आप मान के चलिए, एक और लाइट आप इधर से इंसिडेंट किए, ठीक है, इस कॉनकेव कॉन्वेक्स मिरर पे, तो ये फिर क्या करेगी, इस लाइट को इस प्रकार से फै-, वापस फैला देगी, इस प्रकार से फैल गई। फिर यहाँ से एक और आपने लाइट दिया तो सिंपल ये भी क्या करेगी, इस प्रकार से लाइट को फैला दिया, ठीक। कहीं पर तो लाइट आपका मिल नहीं रहा है। ये आपका पहला लाइट इंसिडेंट रे था, ये दूसरा इंसिडेंट लाइट था, ये तीसरा इंसिडेंट लाइट था, ये चौथा इंसिडेंट लाइट था। इमेज का, का कब बनती थी? इमेज जब बनती थी जब क्या करती थी, दोनों लाइट मिलती थी। जैसे कि यहाँ पर भी नहीं मिल रहा था तो यहाँ हमने क्या किया, ज़बरदस्ती मिला दिया। बिल्कुल सही, यहाँ भी हम ज़बरदस्ती मिलाएंगे। और क्या हुआ देखिए, यहाँ ज़बरदस्ती मिलाने के कारण क्या हुआ, आपकी इमेज आभासी बनी, वर्चुअल बनी, काल्पनिक बनी। तो भाई इसीलिए तो कॉन्वेक्स मिरर में कभी भी लाइट आपस में मिलती ही नहीं, खुद से कभी नहीं मिलती है, खुद से कभी नहीं मिलती है। हम इसे ज़बरदस्ती मिलाते हैं इसलिए। अब देखिए इसको हम ज़बरदस्ती मिलाएंगे, इस प्रकार से लाएं, ये इन्फिनिटी से आ रही थी तो ये कहाँ पे आके मिलेगी, फोकस पे मिलेगा। ये भी इन्फिनिटी से आ रहा था ये भी फोकस में मिलेगा, ये भी इन्फिनिटी से आ रहा था तो ये भी फोकस में मिलेगा, और ये भी इन्फिनिटी से आ रहा था ये भी फोकस में मिलेगा। मतलब इमेज कहाँ बनी या फिर लाइट कहाँ पे आके हम इसे ज़बरदस्ती मिलाए तो फोकस पे बना मिला। तो जो भी इमेज बनेगी इन्फिनिटी पे था आपका, या आप यहाँ पे खड़े थे भाई कहीं इन्फिनिटी में, तो इन्फिनिटी से लाइट आया उसके ऊपर से टकरा के, ठीक, तो इसको हमने ज़बरदस्ती मिलाया क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर की प्रॉपर्टी होती है, उत्तल दर्पण की गुण होती है, वो लाइट को क्या करती है, डाइवर्ज कर देती है, अपसारी कर देती है, ठीक है। तो ये अपसारी तो कर दी, अब ये लाइट कहीं मिली नहीं तो इमेज बनी नहीं, तो इमेज बनती नहीं है, इमेज हम लोग इसको काल्पनिक इमेज बनाते हैं ज़बरदस्ती मिला के। इसीलिए कॉन्वेक्स मिरर में जो भी इमेज बनेगा वो हमेशा वर्चुअल बनेगा, यानी वो आपका आभासी बनेगा हमेशा ही, ठीक है। कहीं भी आप खड़ा कर दीजिए, एक आप नेचर हमेशा याद रखिएगा, हमेशा ऑलवेज आपकी इमेज कैसी बनेगी, तो वर्चुअल बनेगी। क्यों बनेगी, प्रूव कर दिया मैंने आपको, ठीक। अब सुनिएगा, कॉन्वेक्स मिरर कैसी मिरर होगी, अपसारी या फिर अभिसारी, मतलब कन्वर्जिंग मिरर होगी या फिर डाइवर्जिंग मिरर होगी। अब समझिएगा, अभी हम आपको क्या बताएं, डाइवर्जिंग मिरर होगी या फिर कन्वर्जिंग। डाइवर्जिंग को हिंदी में कहेंगे अपसारी। अब समझिएगा कैसे ये डाइवर्जिंग मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर। हालांकि मैंने तो समझा दिया है, समझ भी गए होंगे आप लोग। अपसारी का मतलब क्या होता है, लाइट को फैलाना, ठीक है। और कन्वर्जिंग का मतलब क्या होता है, अभिसारी का मतलब क्या होता है, इकट्ठा करना। जैसे कि कॉन्केव में क्या हो रहा था, मैं आपको दिखाऊं, एक मिनट मेरे भाई, यहाँ देखिए पिछले पेज पे चलते हैं, देखिएगा यहाँ पे, ये देखिए ये क्या हुआ था, जब आप लाइट को इंसिडेंट किए यहाँ से, ये लाइट इधर आई, और यहाँ से एक फोकस से गया, यहाँ से आई। तो देखिए लाइट को ये क्या किया, फैलाया, यहाँ पे आके, सॉरी फैलाया मैं बोल रहा हूँ, लाइट को इसने क्या किया, इकट्ठा कर दिया एक जगह। इस प्रकार से आया, ये लाइट आया और यहाँ से निकला और इस तरह से आया तो यहाँ, तो इसने यहाँ पे लाइट को मिलाया है इस कॉनकेव मिरर ने। ये कौन सा मिरर था, कॉनकेव मिरर है। तो ये लाइट को क्या करती है, इकट्ठा करती है, इकट्ठा करती है, इसीलिए तो इसका नाम है अभिसारी, यानी कि कन्वर्जिंग मिरर। लेकिन कॉन्वेक्स मिरर की प्रॉपर्टीज़ है क्या कि ये लाइट को क्या करती है, हमने अभी आपको बताया ये लाइट को फैलाती है, और जो भी कोई फैलाएगा उसको हम क्या कहेंगे, डाइवर्जिंग। इसलिए दो चीज़ क्लियर हो गया कि कॉन्वेक्स मिरर यानी कि उत्तल दर्पण आपकी अपसारी मिरर दर्पण होती है, यानी कि डाइवर्जिंग मिरर होती है। दूसरी चीज़, कॉन्वेक्स मिरर में जो भी इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी, आभासी बनेगी, काल्पनिक बनेगी, वर्चुअल बनेगी। क्यों बनेगी वर्चुअल? क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर हर, मतलब कि जो भी लाइट हम कॉन्वेक्स मिरर में इंसिडेंट करेंगे वो उसको क्या करेगा, डाइवर्ज कर देगा, फैला देगा। तो कभी भी आके लाइट मिलेगी नहीं, और जब लाइट मिलेगी नहीं तो इमेज फॉर्मेशन कैसे करें भाई। जब लाइट आकर के एक जगह मिलता है तब तो आप देखते होंगे टॉर्च, यहाँ से टॉर्च मारे आपने, यहाँ से लाइट निकलता है, हाँ, तो आप जब ज़मीन पर मारते हो ना तो वहाँ पे सारा का सारा एक जगह वो सारा किरण मिलती है, तो आपको एक ब्लैक स्पॉट सा मिलता है, और फिर आप उसी ब्लैक स्पॉट को इस प्रकार से टॉर्च आगे करते हो तो वो स्पॉट्स भी आगे बढ़ते हुए दिखता है, और आप भी इसी रास्ते पे चलते हुए दिखते हैं कि आगे कुछ इधर उधर कुछ चीज़ें तो नहीं है, ठीक है। तो कब, जब लाइट मिलती है, तो यहाँ लाइट मिली नहीं तो इमेज बना नहीं, तो हमने ज़बरदस्ती मिलाया इसको, इसलिए एक ज़बरदस्ती इमेज बनी, और वो ज़बरदस्ती इमेज काल्पनिक कहते हैं उसको, आभासी कहते हैं उसको, वर्चुअल कहते हैं, क्योंकि हम उसे पर्दे पे उतार ही नहीं सकते हैं। अब बताइए, जो भी वर्चुअल चीज़ होती है, ठीक है, यानी कि काल्पनिक चीज़ें हमें कैसी लगती है, सीधी लगती है। सीधी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, इरेक्ट कहते हैं। अब देखिए सर, यानी कि कॉन्वेक्स मिरर में हमेशा इमेज वर्चुअल बनेगी और साथ के साथ हमेशा सीधी बनेगी। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया। कैसी दर्पण होगी कॉन कॉन्वेक्स मिरर? तो हमेशा डाइवर्जिंग मिरर होगी। अब हमें एक चीज़ बताइए सर, कॉन्वेक्स मिरर की आप जब फिगर देख रहे होंगे यहाँ पे, तो हमें ये बताइए पोल और फोकस के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको हम क्या कहते हैं सर? क्या आप बता सकते हैं मुझे? रेड पेन कहाँ गया भाई? हाँ, तो हमें पता है सर पोल और फोकस के बीच की जो दूरी होती है इसे हम क्या कहते हैं, फोकल लेंथ कहते हैं। तो हमें सर साइन बता दीजिएगा थोड़ा सा कि ये फोकल लेंथ की साइन क्या होगी, पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी। तो सर हमें नहीं याद आ रहा, कल तो आपने हमें बताया था, हम भूल गए थे। तो हमने आपको ये बताया था कि पोल से हम साइन कन्वेंशन लेते हैं, पोल से इधर आपका जो भी होगा वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, या फिर पोल से इधर होगा तो या वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। तो सर आपने कहा था सर पोल को हम ओरिजिन मानेंगे और इधर जो भी चीज़ लेफ्ट साइड नेगेटिव और इस साइड पॉजिटिव। तो देखिए ये किस साइड है, राइट साइड है पोल के, यानी ये ओरिजिन के इस साइड है, यानी कि फोकस ऑलवेज पॉजिटिव। चलिए सर बहुत अच्छा पॉइंट आपने क्लियर कर दिया, चार पॉइंट क्लियर है सर। एक तो कॉन्वेक्स मिरर डाइवर्जिंग मिरर होती है, अपसारी मिरर होती है, क्यों? क्योंकि ये लाइट को फैलाती है।
दूसरी चीज़, कॉन्वेक्स मिरर में सर जो भी इमेज बनेगी वर्चुअल बनेगी और वर्चुअल चीज़ें हमें सीधी दिखती है। वर्चुअल क्यों बनेगी सीधे सर? क्योंकि कभी इमेज यहाँ पे, सॉरी, कभी लाइट मिलती नहीं है तो ज़बरदस्ती मिलाते हैं, तब इमेज ज़बरदस्ती बनती है, काल्पनिक बनती है, जिसे पर्दे पे नहीं उतार सकते। और हमेशा बाहर वर्चुअल चीज़ें सर, काल्पनिक चीज़ें हमें सीधी समझ में आ जाती है। खेलोगे कूदोगे होगे नवाब, यही चीज़ हमें समझ भी आती है सर, यही यह काल्पनिक बात है सर, खेले कूदेंगे तो नवाब नहीं बनेंगे, हालांकि आप बन सकते हैं, आप अलग बात है। दूसरी सर आपने एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बता दी कि जो फोकल लेंथ होगी सर, ठीक है, या फिर फोकस की भी बात कर लें, ठीक है, वो क्या होगी सर, वो भी आपकी हमेशा पॉजिटिव होगी। किस में? कॉन्वेक्स मिरर में। और कॉनकेव में हमने क्या बताया था? नेगेटिव बताया था। ये सारे पॉइंट आपको याद हो रहे होंगे। अब तो याद तो कुछ करना ही नहीं, आपको सारा कुछ समझ आ रहा होगा, ठीक है, इतना क्लियर हो गया सर। अब मुझे सर ये बताइए सर, रेडियस के बारे में कुछ चर्चा नहीं की है सर? हाँ सर कर देते हैं। देखिए सेंटर से जो मिरर के बीच या फिर जो इसके सरकमफ्रेंस जो डिस्टेंस होता है उसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं रेडियस। ये क्या होता है? रेडियस। अब ये रेडियस का सर साइन बता दीजिएगा थोड़ा सा। नहीं सर हम तो नहीं बताएंगे क्योंकि हमें समझ में आ गया सर। तो पोल से राइट साइड है तो radius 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 positive होगा सर। क्लियर हो गया सर। अब हम आपको इमेज वाला चीज़ पे आ जाते हैं तुरंत फटाक से, जल्दी जल्दी, क्योंकि पूरी चीज़ें क्लियर ही हो रही होगी आपकी। देखिए इमेज फॉर्मेशन यहाँ करवा रहे हैं हम आपको। इमेज फॉर्मेशन मतलब आपको खड़ा करवाएंगे। देखिए कहाँ कहाँ आप खड़े हो सकते हैं सर। यहाँ पे दो ही पोजीशन, या तो इन्फिनिटी में खड़े होंगे या फिर हम इन्फिनिटी या पोल के बीच में खड़े होंगे, ठीक है। तो चलिए हम दो जगह पोजीशन ले लेते हैं। पहले ऑब्जेक्ट यहाँ लिख रहे हैं, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट हो गया सर, ठीक है सर। दूसरी चीज़ सर ये आपकी इमेज की पोजीशन होगी सर, ठीक है सर। तीसरी चीज़ सर हम आपको यहाँ पे लिख दे रहे हैं सर नेचर, ठीक है, यानी कि नेचर तो हमें पता ही है सर, कॉन्वेक्स मिरर में हमेशा नेचर कैसा ही होगी, वर्चुअल होगी सर। और वर्चुअल चीज़ें हमें कैसी लगती है सर? वर्चुअल चीज़ें सर हमें रियल लगती है, ये तो आपको पता हो गया सर। हाँ, वर्चुअल चीज़ें रियल बोल रहा हूँ, वर्चुअल चीज़ें हमें सर सीधी समझ में आती है, इरेक्ट यानी कि आभासी होगी सर। नेचर तो हमेशा सर इसकी आप कहीं भी रख दो दोनों जगह में, इसकी जो होगी वो वर्चुअल होगी और इरेक्ट होगी, यानी कि सीधा और आभासी होगा, ठीक है। ये पहला ऑब्जेक्ट का पोजीशन की बात किया मैंने, और ये दूसरा में सर, दूसरा में भी आप कहीं रख दो, कॉन्वेक्स में हमेशा वर्चुअल ही बनता है और इरेक्ट बनता है। वर्चुअल को हिंदी में सर कहते हैं सीधा, अरे भाई वर्चुअल को कहते हैं आभासी, ठीक है, और इरेक्ट को कहते हैं सीधा, ठीक है। इंग्लिश हिंदी में यही दिक्कत है भाई। अब सर हमें एक चीज़ ये बताना है आपको साइज के बारे में केवल, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हमने आपको बताया पोजीशन कहाँ खड़े होंगे सर। एक तो हम इन्फिनिटी में खड़े होंगे, ये आपका इन्फिनिटी कहीं दूर होगा, कहीं इन्फिनिटी, और एक आपका पोल में। तो देखिए अगर हम इन्फिनिटी पे खड़े होंगे सर, तो देखिए इन्फिनिटी से रे आ रही थी तो इमेज को हम कहाँ मिला रहे थे ज़बरदस्ती, फोकस पे। तो इमेज कहाँ बनेगा सर, फोकस में। तो सिंपल सी बात है, इन्फिनिटी से इन्फिनिटी में खड़े होंगे तो इमेज कहाँ बनेगा, फोकस में। ये हमने कॉनकेव में भी देखा था, यानी कि अगर हम इन्फिनिटी में खड़े होते हैं तो इमेज कहाँ बनती है, फोकस पे बनती है, ठीक। नेचर कैसा होगा सर, वर्चुअल होगा सर, इरेक्ट होगा कॉन्वेक्स में हमेशा। और दूसरी चीज़, जो इमेज बनती है सर वो इमेज आपकी छोटी बनती है, यानी कि स्मॉल बनती है। ये भी इमेज एकदम पॉइंट लाइक स्ट्रक्चर की बनती है, जैसे कि कॉनकेव में बहुत ही छोटी पॉइंट लाइक। दूसरा पोजीशन कहाँ है सर, इन्फिनिटी और पोल के बीच हम खड़े होंगे सर, दिखाइए ना, देखिए ये आपका इन्फिनिटी है और पोल, यहाँ पे आप खड़े हो गए या फिर यहाँ खड़े हो गए या यहाँ खड़े होंगे या यहाँ खड़े होंगे, यानी कि इन्फिनिटी और पोल के बीच में आप कहीं भी खड़े होंगे तो आपकी जो भी इमेज बनेगी सर, आप जो भी ज़बरदस्ती मिलाएंगे सर, वो आपका अगर इन्फिनिटी से अगर रे आएगा, ठीक है, या इन्फिनिटी में खड़ेंगे तो वह तो फोकस में मिलेगा, या फिर उससे पहले ही आप उसको ज़बरदस्ती करके मिलाएंगे, यानी कि कहीं ना कहीं पोल और फोकस के बीच में बनेगा। आपकी कभी भी कन्वेक्स मिरर में इमेज ना तो सेंटर में बनेगी, ना फिर इन्फिनिटी में बनेगी, ना सेंटर और इन्फिनिटी के बीच बनेगी, ना फोकस और सेंटर के बीच में बनेगी। ये हमेशा याद रखिएगा। तो सर हम जब इन्फिनिटी और पोल के बीच में खड़े हुए तो हमारी इमेज पोल एंड फोकस के बीच में बनी है, ठीक। और यहाँ पर सर नेचर तो हमें पता है सर वर्चुअल और इरेक्ट, और ये भी क्या बनेगी सर, ये भी आपकी इमेज छोटी बनेगी सर। बताइए इतना आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ सर? देखिए हमने दो जगह आपको खड़ा किया सर कॉन्वेक्स में, एक तो इन्फिनिटी में क्या तो इमेज आपकी फोकस में बनी और एकदम सो साइज एकदम स्मॉल पॉइंट लाइक, आप यहाँ पे पॉइंट लाइक बोलोगे, ठीक है। और नेचर तो मैंने बोल दिया कॉन्वेक्स हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट होगी। और जब इन्फिनिटी और पोल पे खड़े हुए तो आपकी इमेज पोल और फोकस के बीच में बनी और स्मॉल मतलब उससे थोड़ी सी बनी बनेगी। मतलब जैसे कि आपको मैं यहाँ दिखाऊँ, अब देखिएगा, अब यहाँ पर बना रहा हूँ, ये मान के चलते यहाँ पर आप इन्फिनिटी पे खड़े थे, ये आपका साइज था, ठीक है, तो आपकी इमेज पॉइंट लाइक स्ट्रक्चर बनेगी एकदम पॉइंट। और जब आप यहाँ पर खड़े हुए हैं इन्फिनिटी और पोल के बीच, मान के चलते आप यहाँ पर खड़े हुए हैं कहीं भी भाई, यहाँ पे मान लेते खड़े हुए हैं, ठीक है, यही साइज होगी, मतलब ये आपका जो साइज़ था ना, ये वाला साइज, ठीक है, क्योंकि आप है तो भाई साइज़ तो कभी आपकी घटेगी बढ़ेगी तो नहीं ना, इमेज आपकी घट बढ़ सकती है। तो जो इमेज बनेगा आपका पोल और फोकस के बीच में बनेगा, तो उस इससे क्या होगा ना, थोड़ा सा बड़ा बनेगा, ठीक है, इस प्रकार से आप बनाएंगे ये वाला, इससे तो छोटा है, देखिए ये ऑब्जेक्ट से इसका साइज छोटा है, लेकिन जो फोकस में बन रहा है इमेज उससे बड़ा बनेगा। क्यों? क्योंकि फोकस में जो भी इमेज बनता है सर पॉइंट लाइक स्ट्रक्चर का ये बनता है, पॉइंट लाइक एकदम होता है। तो ये आपका पूरा कॉन्वेक्स का हो गया क्लियर। तो कॉन्वेक्स की जो इंपॉर्टेंट क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है सर, मैं आपको यहाँ पर रिकॉल कर रहा हूँ। देखिए इसको लिखते चलिएगा आप, मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको पॉइंट क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने क्या क्या बताया आपको रिवीजन भी करा दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, आप इसको खुद से लिखिएगा, हालांकि नोट्स हम आपको देंगे ही। देखिए कॉन्वेक्स मिरर में सबसे पहले हम समझे कि कॉन्वेक्स मिरर कैसा होता है सर, तो वो अभी एक मिनट, वो अपसारी होता है, यानी कि डाइवर्जिंग मिरर होता है, वो लाइट को फैलाता है सर। दूसरी चीज़, इसमें जो भी इमेज बनेगी सर वो वर्चुअल बनेगी। वर्चुअल इसलिए बनती है क्योंकि यहाँ पे किरणें कभी भी आकर मिलती नहीं, क्योंकि ये किरणें को फैला देती है, इसलिए हम इसे ज़बरदस्ती मिलाते हैं तो वो वर्चुअल इमेज बनाएगी, और वर्चुअल बनेगी तो वर्चुअल चीज़ें, काल्पनिक चीज़ें हमें सीधी समझ में आ जाती है सर।
पोल है, ये फोकस है, ये सेंटर है, तो सर रेडियस और फोकल लेंथ दोनों क्या होगी सर, पॉजिटिव होगी। ये पॉइंट क्लियर हो गया। हम सर कन्वेक्स मिरर में दो जगह खड़े हो सकते हैं, या तो इन्फिनिटी में या फिर इन्फिनिटी और पोल के बीच में। जब हम इन्फिनिटी में खड़े होते हैं सर हमारी इमेज फोकस पे बनती है, और जब सर हम इन्फिनिटी और पोल के बीच में खड़े कहीं होते हैं तो हमारी इमेज पोल और फोकस के बीच में बनती है। और सर जो भी इमेज बनती है हमेशा ही कॉन्वेक्स मिरर में वो कैसी इमेज बनती है, तो हमेशा ही स्मॉल इमेज बनती है, चाहे आप इन्फिनिटी में खड़े हो जाओ चाहे इन्फिनिटी और पोल के बीच में खड़े हो जाओ। तो अब देखिए कॉन्वेक्स मिरर की मैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता रहा हूँ। देखिए कॉन्वेक्स मिरर के इंपॉर्टेंट फैक्ट की अगर हम लोग बात कर ले तो देखिए आपकी कॉन्वेक्स मिरर में इमेज कभी भी, सुनिएगा ध्यान से, कॉन्वेक्स मिरर में कभी भी आपकी इमेज रियल नहीं बनेगी, ठीक है, रियल नहीं बनेगी और इन्वर्टेड नहीं बनेगी, ठीक है। इन्वर्टेड यानी कि उल्टी नहीं बनेगी। उल्टी चीज़ आपको क्या लगती है, सीधी लग, काल्पनिक लगती है, रियल लगती है। तो कहीं आपकी इन्वर्टेड बनेगी नहीं बनेगी, क्योंकि ये प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बनती है इसमें इमेज, चाहे आप इन्फिनिटी में खड़े हो या चाहे इन्फिनिटी पोल के बीच में खड़े हो, तो इमेज आपकी पोल और फोकस के ऊपर बनेगी, यानी सीधी बनेगी। सीधी चीज़ें आपकी क्या होती है, अवर्चुअल होती है, यानी कि आपकी कॉन्वे मिरर मिरर में आपका क्या होगा, ना तो रियल इमेज बनेगा ना ही आपका इन्वर्टेड इमेज बनेगा। दूसरी चीज़, कभी भी आपकी लार्ज इमेज नहीं बनेगी, ठीक है। किसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये आपकी मैं बात कर रहा हूँ किसकी, कॉन्वेक्स मिरर की। ये याद रखिएगा। देखिए ये सब क्वेश्चन एकदम जब टिप में रहना चाहिए सब चीज़ें, तब आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को एकदम सेकेंडों में सॉल्व करेंगे सर। दूसरी चीज़ आपको यहाँ पे और क्या समझ में आया सर कि कॉन्वेक्स मिरर में कभी भी इमेज आपकी ना तो सेंटर में बनेगी सर, ठीक है, ना ही आपकी फोकस और सेंटर के बीच में बनेगी, ठीक है, फोकस ना ही कभी सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में बनेगी, ठीक है। ये आपको पॉइंट क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर भी इमेज नहीं बनेगी, ठीक है, इमेज यहाँ पर नहीं बनेगी, और इमेज ना तो लार्ज बनेगी, इमेज ना तो रियल बनेगी, और रियल चीज़ें क्या होती है, हमें उल्टी लगती है, ठीक है। और ये कॉन्वेक्स की प्रॉपर्टी मैंने पूरा आपको क्लियर कर दिया, ठीक है। चलिए सर आज हम लोग अब पहुंच गए लास्ट टॉपिक पे, मैग्नीफिकेशन पावर, आवर्धन क्षमता। बहुत इंपॉर्टेंट और एकदम समझने वाला पार्ट है सर। देखिए हमने आपको क्या बताया था सर, आज हम लोग का जो टारगेट था सर, एक तो रे डायग्राम समझना, एकदम बढ़िया से समझ गए सर कॉनकेव का, कॉन्वेक्स मिरर पूरा अच्छे से हमने क्लियर कर लिया है, मैग्नीफिकेशन पावर क्लियर करना अब हमें। चलिए देखिएगा ध्यान से समझिएगा, मैग्नीफिकेशन पावर से आपके न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, कंसेप्चुअली क्वेश्चन पूछ लेगा सर, आपको लगेगा कि सर इसमें कैलकुलेशन करना है, लेकिन अगर चीज़ को समझ लिए होंगे तो आप विदाउट पेन छुए आप क्वेश्चन को, न्यूमेरिकल को बनाएंगे सर। डेफिनेटली यहाँ से न्यूमेरिकल पूछेगा, मिरर फार्मूला को मिक्स करके पूछेगा, हम तो करवाएंगे सर, लेकिन आज अगर ये नहीं समझिएगा सर तो नहीं समझ पाइएगा सर क्वेश्चन आप सेशन में वहाँ पे। देखिए मैग्नीफिकेशन पावर यानी कि आवर्धन क्षमता हिंदी में कहेंगे, उसको हम स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैग्नीफिकेशन पावर होता है क्या, हमने आपको बहुत पहले दूसरे तीसरे लेक्चर में बताया, कोई भी चीज़ को क्या करना, मैग्नीफाई कर देना, ठीक है। मैग्नीफाई करना मतलब क्या होता है सर, आप इस तरह से दिख रहे थे, छोटे साइज का आपका जो ये था आपका ऑब्जेक्ट ये था आप, ठीक है, ये कोई ऑब्जेक्ट आप थे। जब आपका मैग्नीफिकेशन किया गया, ठीक है, मैंने कह दिया मैग्नीफिकेशन पावर कोई लेंस है, ठीक है, या फिर कोई मिरर है जिसकी मैग्नीफिकेशन पावर टू है, मतलब आपकी इमेज या सॉरी आपकी जो हाइट है पाँच सेंटीमीटर है, तो जिस मिरर से आपका आपको देखा हूँ मैं उसकी मैग्नीफिकेशन पावर टू थी, मतलब वो आपको जो दिखाएगा उस मिरर में जो हमारी जो इमेज बनेगी वो अब हमारी इमेज इस प्रकार से बनेगी दस सेंटीमीटर की, मतलब दो गुना हो गया, तीन रहेगी तो तीन गुना हो जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर, चार रहेगा तो पाँच चौके बीस हो जाएगा। या फिर अगर मैं बोल दूँ मैग्नीफिकेशन पावर लेस देन वन होगा, यानी कि जो मिरर से मैं देखूंगा ये पाँच सेंटीमीटर की, अब हमारी इमेज इस प्रकार से दिखेगी तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर से कम। मतलब समझ में आ गया मैग्नीफिकेशन पावर। कोई भी मिरर की मैग्नीफिकेशन पावर क्या है, इससे हमें ये समझ में आता है कि आपकी जो साइज है उसको वो या तो बड़ा करेगा या फिर छोटा करेगा, क्या करेगा नहीं करेगा पूरा डिटेल समझेंगे। देखिए सबसे पहले इसका एक फार्मूला होता है, इसको समझ लीजिए। मैग्नीफिकेशन पावर इक्वल्स टू होता है small M equals to minus V बटे यू, ठीक है। अब ये भी यू क्या होता है इसके लिए परेशान मत होइए, हम इस पे आएंगे। इसके अलावा एक और फार्मूला होता है, ठीक है, इसको भी लिखिएगा, प्रतिबिंब की ऊंचाई, ठीक है, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई। दोनों फार्मूला आपको याद होना चाहिए, दोनों से आपके न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे। हाइट ऑफ इमेज और ये हो गया height of object. Magnification power का फार्मूला क्या हो गया, M equals to minus V by U, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई, ठीक। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ इतना हमें ये बताइएगा सर, एक मिनट। अब भी और यू को भी यहाँ समझ ही लीजिए, हालांकि जब हम मिरर फार्मूला पढ़ते तो वहाँ आपको बताते। देखिए भी का मतलब क्या है, इमेज डिस्टेंस, मतलब image distance from the mirror. मैं लिख रहा हूँ हिंदी में भी, फ्रॉम द मिरर, मतलब लिख लीजिए हिंदी वाले भाई, प्रतिबिंब की दूरी, सॉरी दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी, ठीक है ना, दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी। ये क्या बोल रहे सर, हम बता रहे हैं आप गुरु के। अब यू भी लिखे पहले, क्या है यू, क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फ्रॉम मिरर, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ये अभी हम बताएंगे आपको मिरर फार्मूला, आज ही हमको आपको बताएंगे ये, ठीक है। ये दर्पण से वस्तु की दूरी, देखिए क्या है, इसको समझिए यहाँ पे। देखिए यहाँ मैंने आपको बताया था कॉनकेव मिरर में मैं आपको यहाँ खड़ा किया था, ठीक है, ये आपको मैं यहाँ खड़ा किया था कहाँ, सेंटर ऑफ फोकस के बीच में। तो देखिए दर्प, अभी मैं आपको क्या लिखा हूँ, यू का मतलब ऑब्जेक्ट, यानी ये आप थे ऑब्जेक्ट, तो यू का मतलब है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फ्रॉम the mirror या फिर पोल लिख सकते हैं, यानी कि दर्पण से वस्तु की दूरी। तो ये आपका क्या है, दर्पण है। इस दर्पण से ये जो आप खड़े हैं या फिर ऑब्जेक्ट जो रखे उसकी दूरी क्या है, उसको हम क्या लिखते हैं, यू लिखते हैं, ठीक है, उसको यू से डिनोट करते हैं। और भी क्या है, जो इमेज बनी है, image distance from the mirror, मतलब दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी। तो ये आप थे, आपकी इमेज कहाँ बनी, यहाँ पर, यानी कि ये दर्पण से, ठीक है ना, इस दर्पण से आपकी दूरी कितनी है, इसको हम किससे लिखते हैं, भी से लिखते हैं। समझ में आ गया, भी और यू का भी लफड़ा खत्म। चलिए अब आइए, ये आपका यहाँ इतना क्लियर हो गया। अब आइएगा कुछ चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा। देखिए m की वैल्यू दो हो सकती है, ठीक है, साइन के अकॉर्डिंग बात करूँ तो एक तो आपको होगा पॉजिटिव साइन, सॉरी m की वैल्यू पॉजिटिव होगी एक, और एक होगी आपकी m की वैल्यू नेगेटिव होगी, ठीक है। अब पॉजिटिव क्या बताता है इसको समझिए। पॉजिटिव कहने का मतलब ये है जो आपकी इमेज जो बनी है सर, वो इमेज कैसी बनी है, सीधी बनी है। सीधी को इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं सर, इरेक्ट इमेज बनी है। समझिएगा सर, सीधी। देखिए ये जो आपका यहाँ मैं दिखाऊं, यहाँ पे देखिए ये जो आपका ये क्या था, ऑब्जेक्ट था, आपका इमेज यहाँ बन रहा था, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रहा था, यानी कि उल्टा होता है, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस का कोई भी इमेज नीचे, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जब भी इमेज बनेगी वो क्या होती है, उल्टी होती है। और मैंने आपको दिखाया सीधा भी कि प्रिंसिपल एक्सिस के, एक मिनट, प्रिंसिपल एक्सिस के जो इमेज ऊपर होता है वो देखिए सीधा बनता है। तो m इक्वल्स टू प्लस मतलब सीधा, यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर इमेज बनी होगी। दूसरी बात, हमें पता है कि सीधी चीज़ें हमें कैसी लगती है सर, सीधी चीज़ें हमें काल्पनिक लगती है सर, वर्चुअल लगती है सर, आभासी लगती है सर। अब समझ में आया आपको कि अगर m की वैल्यू पॉजिटिव लिखी हुई रहेगी इस प्रकार से, m इक्वल्स टू प्लस टू, अभी ये टू को छोड़ दीजिए, ये तो अभी हम आपको बताएंगे। प्लस क्या बोल रहा है आपको, प्लस आपको ये बोल रहा है कि आपकी जो इमेज है वो कैसी है, सीधी है। और सीधी चीज़ें क्या होती है, वर्चुअल है। सीधी मतलब प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर इमेज बन रही होगी। अब आइए नेगेटिव का मतलब, नेगेटिव का मतलब क्या होता है सर कि आपकी जो इमेज बन रही है वो उल्टी बन रही है, यानी कि उल्टा बन रहा है, यानी कि वो इन्वर्टेड हो रहा है। इन्वर्टेड उल्टी चीज़ें हमें क्या लगती है सर, रियल लगती है सर। हमें कैसी लगती है सर, रियल लगती है सर। और रियल को हिंदी में क्या बोलते हैं सर, वास्तविक बोलते हैं, वास्तविक बोलते हैं। यानी अगर आपको कहीं भी दिखने को मिल जाए इस प्रकार m इक्वल्स टू माइनस टू, तो टू को तो छोड़ दीजिए, अभी हम बताएंगे। माइनस क्या बोल रहा है कि आपकी इमेज कैसी है, उल्टी है। उल्टी चीज़ें हमें वास्तविक लगती है, इन्वर्टेड चीज़ें हमें रियल लगती है। तो ये साइन क्लियर हो गया। अब आइए टू थ्री वन वगैरह ये जो मैं लिख रहा हूँ वो उसका मतलब भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए m इक्वल्स टू वन होता है एक, एक होगा आपका m लेस देन वन होगा और एक होगा m ग्रेटर देन टू होगा। इसका क्या मतलब है समझ लीजिए। अब देखिए m इक्वल्स टू वन का मतलब ये है कि जो ऑब्जेक्ट की साइज है, object size equals to image size. मतलब कहने का मतलब ये है आपकी जो जो साइज थी, ठीक है, और आप जिस मिरर के पास खड़े हुए, चाहे वो मिरर कॉन्वेक्स मिरर हो सकता है सर, या फिर वो कॉनकेव मिरर हो सकता है, या फिर प्लेन मिरर हो सकता है। अगर वहाँ लिख दिया जाए कि उस मिरर की मैग्नीफिकेशन पावर वन है, तो आपकी जो इमेज बनेगी, आपकी जितनी साइज थी, ठीक है, जो आपकी हाइट थी, उतने ही हाइट के आपकी इमेज भी देखने को मिलेगी। ये बोलता है मैग्नीफिकेशन इक्वल्स टू वन का मतलब। मैग्नीफिकेशन लेस देन वन मतलब क्या है, या तो फिर वन से कम यानी कि ज़ीरो पॉइंट नाइन हो सकता है, ज़ीरो पॉइंट टू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, मतलब वन से कम होगा। तो इसका मतलब ये है जो ऑब्जेक्ट साइज है यानी कि वस्तु की जो साइज यानी आकार है वो क्या होगी, वो वस्तु की सॉरी वस्तु की साइज जो होगी वो क्या होगी, बड़ी होगी, ठीक है, इमेज की साइज से। यानी जो आप मिरर के पास खड़े हुए हैं सर, ठीक है ना, हाँ लेस देन वन में ये भाई टू क्या लिख दिया भाई, वन से ही समझो बस, ठीक है, टू तो उसके बाद ग्रेटर देन वन के बाद तो टू ही आता, थ्री ही आता, वन से ही हमें समझना। तो एम लेस देन वन का मतलब क्या है कि सर आप उस मिरर के पास खड़े हुए हैं जहाँ पे लिखा हुआ उस मिरर की मैग्नीफिकेशन पावर लेस देन वन है, मतलब आपकी जो इमेज बन रही होगी सर वो आपकी जो साइज थी उससे छोटी बनेगी। लेस देन वन का मतलब ये होता है। कहने का मतलब ये है कि आप मान के चलिए कि कोई एक मिरर के पास खड़े हैं, ये कॉनकेव मिरर के पास, ठीक है, और इसकी मैग्नीफिकेशन पावर दिया है लेस देन वन, मतलब यहाँ पर आप जो खड़े हुए हैं, ठीक है, तो इसकी जो इमेज बन रही होगी, ठीक है, कहीं भी इमेज बन रही होगी, अब ये पोल पे खड़ा है, फोकस कहीं भी बन रही हो, तो इसकी जो इमेज बनेगी सर, मैं आपको एक रफ बना रहा हूँ, ये आपकी इमेज जो बनेगी ये छोटी बनेगी। देखिए ये इतने हाइट की थी और आप इतने हाइट के थे यहाँ पे, ये इमेज की हाइट है, ये हो गया लेस देन वन। और एम ग्रेटर देन वन का मतलब ये है कि जो ऑब्जेक्ट की जो साइज होगी, ठीक है, और जो इमेज की साइज क्या होगी वो बड़ी बनेगी, इमेज की साइज क्या होगी, बड़ी बड़ी, मतलब प्रतिबिंब की साइज क्या होगी यहाँ पर बड़ी होगी। एम ग्रेटर देन वन का मतलब, मतलब ये आपका कॉनकेव मिरर था, आप यहाँ पर जो खड़े हुए हैं इस प्रकार से, और जो आपकी जो इमेज बनी है ये इस प्रकार से बनी थी, आपने देखा था यहाँ पे कॉनकेव में। तो ये देखिए इमेज की साइज यानी मैग्नीफिकेशन पावर क्या है इस मिरर की, ग्रेटर देन वन है। क्लियर हुआ? अभी ये भाई ये मत देखिए, ये मैं आपको दिखाया है कि किस प्रकार से ग्रेटर देन वन का मतलब क्या होता है। तो हमने अभी क्या क्या देखा सर, हमने कुछ नहीं देखा, अभी हमने बहुत कुछ देख भी लिया। देखिए क्या क्या देखा, मैग्नीफिकेशन पावर का फॉर्मूला देखा, m equals to minus V by U, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई, height of image upon height of object. Magnification power अगर पॉजिटिव में रहेगी तो सर यानी कि सीधी होगी, इरेक्ट होगी, सीधी चीज़ें हमें काल्पनिक लगती है, वर्चुअल लगती है।
अगर अगर मैग्नीफिकेशन पावर नेगेटिव होगा सर, नेगेटिव होने का मतलब ये कि सर उल्टा, उल्टा मतलब इन्वर्टेड, उल्टा चीज़ हमें क्या लगता है सर, रियल लगता है, यानी कि वास्तविक लगता है। अब आइए सर, मैग्नीफिकेशन पावर की वैल्यू अगर वन होगी सर, यानी कि जो ऑब्जेक्ट की साइज होगी इमेज की साइज के बराबर होगी, ठीक है सर। जो मैग्नीफिकेशन पावर लेस देन वन है मतलब सर इमेज की जो साइज बनेगी सर वो ऑब्जेक्ट की जो साइज होगी, मतलब मेरी जो साइज है उससे छोटी साइज इमेज बनेगी। मैग्नीफिकेशन पावर ग्रेटर देन वन का मतलब ये है कि सर ऑब्जेक्ट की जो साइज है उससे बड़ी हमारी इमेज बनेगी मिरर से, ठीक है, जो भी मिरर के पास खड़े होंगे। अब हम लोग देखेंगे कि अभी हमने जो पढ़ा क्या, कॉनकेव मिरर। देखिए हमने क्या पढ़ा अभी सर, कॉनकेव मिरर कल पढ़ा था ना, उसमें तो हम आपको बताए नहीं थे ना, अभी हम बताएंगे क्योंकि आज हम लोग पढ़ लिए हैं। कॉनकेव मिरर में ठीक देखेंगे कि मैग्नीफिकेशन पावर की वैल्यू क्या होती है, ठीक है, कॉनकेव में मैग्नीफिकेशन पावर की वैल्यू क्या होती है हम लोग इसको देखेंगे अभी और इसको समझेंगे भी। देखिए कॉनकेव मिरर जो होता है सर उसकी जो मैग्नीफिकेशन पावर होती है, यानी कि अवतल दर्पण की जो आवर्तन, हिंदी वाले सुनिएगा भाई, अवतल दर्पण की आवर्तन क्षमता क्या होगी पूछा जाएगा आपसे भाई, ये सब क्वेश्चन पूछा गया, बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन पीसीएस तक के पूछते हैं ये सब क्वेश्चन। मैग्नीफिकेशन पावर से तो देखिए ग्रुप डी इस बार हिला दिया था रेलवे में टीसीएस ने। तो देखिए magnification power of concave mirror क्या हो सकता है, या तो वो वन हो सकता है सर, ठीक है, या फिर ग्रेटर देन वन हो सकता है, या फिर लेस देन वन हो सकता है। कहने का मतलब है मैग्नीफिकेशन पावर इक्वल्स टू वन भी होता है, मैग्नीफिकेशन लेस देन वन भी होता है, और मैग्नीफिकेशन ग्रेटर देन वन भी होता है। किसमें, कॉनकेव मिरर में। अब हमें ये बताइए सर, ये कैसे सर संभव है, हमें ये बताइए। अब हम आपको संभव दिखाते हैं। देखिए आप थोड़ा याद करिए कॉनकेव मिरर में, आप जब कॉनकेव मिरर बनाए थे, देखिएगा ध्यान करिएगा, मैं बना रहा हूँ यहाँ पे फिर से। ये आपका क्या था, पोल था, ये क्या था आपका फोकस था, और ये क्या था आपका सेंटर था, और इधर आपका इन्फिनिटी हो गया। आप जब इन्फिनिटी पे खड़े थे सर, आपकी इमेज कहाँ बन रही थी, फोकस पे बन रही थी, उल्टी बन रही थी। उसके बाद उल्टी चीज़ें हमें रियल लगती थी और क्या बन रही थी, छोटी बन रही थी। तो देखिए एम लेस देन वन वाला सही हो गया, यानी अगर आप इन्फिनिटी पे खड़े थे सर तो आपकी इमेज पॉइंट साइज स्ट्रक्चर की बन रही थी, आपकी जो साइज थी उससे छोटी आकार की आपकी इमेज बन रही थी, तो मैग्नीफिकेशन लेस देन वन हो गया, ये क्लियर हो गया। अब देखिए सर एम इक्वल्स टू वन, जब आप सेंटर पे खड़े हो रहे थे सर तो आपकी इमेज कहाँ बन रही थी, सेंटर पे ही बन रही थी, और जो साइज बन रहा था सर क्या एकदम सेम साइज का बन रहा था, तो ये भी प्रूव हो गया सर, ये भी प्रूव हो गया सर। अब देखिए जैसे ही आप सेंटर के बाद सेंटर से आप थोड़ा सा आगे बढ़े, सेंटर से फोकस के बीच में या फिर फोकस पे, तो आपकी इमेज सेंटर और फोकस पे खड़े हुए तो आपकी इमेज इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में बनी, और जो इमेज वो बनी सर, आप यहाँ पे जब यहाँ पे इस प्रकार से आप खड़े थे तो आपकी जो इमेज बनी वो इमेज बड़ी बनी, यानी ये ग्रेटर देन वन को बताया।
यानी कि कॉनकेव मिरर में आपका m इक्वल्स टू वन भी हो सकता है, m लेस देन वन भी हो सकता है, m ग्रेटर देन वन भी हो सकता है। अब ये कहाँ कहाँ होगा और सुनिए, अब प्लस माइनस वाला पे आइए। देखिए फर्स्ट पोजीशन पे, फर्स्ट पोजीशन पे अगर आप इन्फिनिटी पे जब खड़े हुए थे, मुझे ये बताइए इन्फिनिटी पे जब खड़े थे तो मैग्नीफिकेशन पावर की वैल्यू बताइए। तो जब हम इन्फिनिटी पे खड़े थे सर तो हमारी इमेज फोकस पे बनी, एकदम पॉइंट लाइक स्ट्रक्चर की बनी, यानी बहुत छोटी बनी। यानी छोटी बनने का मतलब क्या है सर, लेस देन वन बना सर। अब हमें ये बताइए प्लस होगा या माइनस होगा सर? प्लस और माइनस का मतलब ये होता है इमेज का इरेक्ट होना, यानी कि सीधा बनना, और माइनस का मतलब होता है सर उल्टा बनना, यानी इन्वर्टेड होना, उल्टा। तो सर यहाँ इन्फिनिटी पे खड़े हुए थे तो इमेज हमारी प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनी थी, यानी उल्टी बनी थी, यानी कि माइनस में आएगा सर। क्लियर हुआ सर? बताइए। अब आइए दूसरा पोजीशन में, इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में आइए सर। जब हम सर इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में खड़े हुए थे ना सर, तो हमारी इमेज सेंटर और फोकस के बीच में बनी थी सर। सेंटर और फोकस के बीच पे तो बनी थी सर, लेकिन वो जो बनी थी सर छोटी बनी थी सर, ठीक है सर। अब देखिए ये सब चीज़ें तो आपको कल वाला याद हो, छोटी बनना मतलब लेस देन वन हो गया सर। और सर वो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनी थी, यानी उल्टी बनी थी। उल्टी चीज़ें क्या होती है सर, माइनस में आती है, यानी ये भी माइनस वन आएगा। अब देखिए यानी अगर आपसे पूछ लिया जाए क्या कॉनकेव मिरर में magnification less than equal to minus one होता है, तो देखिए होता है दो जगह। क्या मैग्नीफिकेशन पावर कॉनकेव मिरर में लेस देन वन होता है, तो बिल्कुल होता है, दो जगह होता है। लेस देन माइनस वन होता है तो ये भी होता है। अब आइए तीसरा पोजीशन में, सेंटर पे आप खड़े हो जाइए, एकदम सेंटर पे, यहाँ पर अब हम खड़े हो गए। तो हमारी इमेज कहाँ बनी सर, सेंटर में और एकदम इक्वल साइज की। तो जब हम सेंटर में खड़े हुए सर तो हमारी इमेज एकदम सेंटर पे बनी और साइम सेम साइज की बनी, यानी कि m इक्वल्स टू वन भी बनता है सर। अब हमें ये बताइए, इसको थोड़ा सा अच्छे से लिखते हैं, m इक्वल्स टू वन बना। अब ये प्लस माइनस बताइए, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनी है सर, यानी माइनस वन होगा। ये क्लियर हो गया सर। चौथा आइएगा, देखिए लास्ट कंक्लूजन करेंगे यहाँ से उस और वहाँ से आपका सवाल बनेगा फिर। चौथा पोजीशन सर, हम जब सेंटर और फोकस के बीच में गए सर, ध्यान से देखिएगा, चौथा पोजीशन जब हम सेंटर और फोकस के बीच में गए सर, हमारी इमेज सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में बनी, थोड़ी सी बड़ी बनी है सर, ठीक है। मतलब जब हम सेंटर और फोकस के बीच में गए तो हमारी इमेज कैसी बनी, बड़ी बनी, यानी कि ग्रेटर देन वन। अब प्लस या माइनस तो सर इमेज तो उल्टी बनी है, यानी माइनस। अब आइए पांचवा पोजीशन पे। पांचवा पोजीशन क्या होगा सर, हम जब फोकस पे खड़े होंगे तो सर हम जब फोकस पे खड़े होंगे तो इमेज इन्फिनिटी में और बड़ी बनेगी, बड़ी बनेगी, यानी कि फोकस पे खड़े हुए तो सर हमारी इमेज बड़ी बनी, ग्रेटर देन वन बनी और उल्टी बनी थी सर, यानी माइनस होगा सर। अब एक अंतिम बचता सर, जब हम फोकस और पोल के बीच में खड़े हुए थे तो सर हमारी इमेज तो सर बिहाइंड द मिरर बनी, लेकिन बड़ी बनी और साथ के साथ सीधी बनी, यानी प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बनी। मतलब छठा पोजीशन में सर जब हम फोकस एंड पोल पे खड़े हुए थे सर, तो हमारी जो मैग्नीफिकेशन पावर क्या थी, बड़ी बनी, यानी ग्रेटर देन वन बनी, प्लस में बनी। क्यों प्लस में? क्योंकि प्लस की चीज़ें क्या होती है सर, इरेक्ट यानी कि सीधा होता है सर, और इमेज हमारी सीधा बना। अब देखिए कॉन्वेक्स मिरर में m less than minus one और लेस देन माइनस वन बनता है सर, ठीक है, ठीक है सर। अब देखिए कॉनकेव मिरर में सर आपका m greater than minus one बनता है सर, ठीक है। अब देखिए कॉनकेव मिरर में आपका m ग्रेटर देन वन भी बनता है, मतलब कॉनकेव मिरर में आपका m less than minus one भी बन जाएगा, m greater than plus one भी बन जाएगा सर, साथ के साथ m equals to minus one भी बन जाएगा। लेकिन लेकिन ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी भी कॉनकेव मिरर में m equals to plus one नहीं बनेगा। इसका मतलब क्या है सर कि जो कॉनकेव मिरर का मैग्नीफिकेशन पावर प्लस वन का मतलब ये कहना चाह रहा है कि जो इमेज बनेगी प्लस वो सीधा बनेगी, ठीक है। तो कॉनकेव मिरर में क्या इमेज सीधा बनता है? हाँ सर, जब हम सी, सी पे खड़े होते हैं तो आप कैसे बोल रहे हैं ये नहीं बनेगा, तो सुन लीजिए, सीधा बनेगी सर इमेज, सीधा बनेगी इमेज। हाँ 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 कॉनकेव मिरर में तो कभी इमेज सीधा बनेगी नहीं जब आप सेंटर पे, क्योंकि देखिए m इक्वल्स टू वन है, वन क्या बताता है, जो हाइट ऑफ इमेज है वही, सॉरी जो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है वही हाइट ऑफ इमेज, तो ये कहाँ बनता है, सेंटर पे बनता है। लेकिन ये जो इमेज बनती है प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनती है, उल्टी बनती है, ये माइनस में बनती है, इसलिए कभी भी m equals to plus one नहीं बनेगा, ठीक है। M equals to plus one कभी भी कॉनकेव मिरर में पॉसिबल ही नहीं है। ये ही आपका कंक्लूजन मुझे बताना था लास्ट में। अब चलिए कॉन्वेक्स पे। चलिए सर, हमने कॉनकेव पूरा अच्छे से क्लियर कर लिया मैग्नीफिकेशन पावर। अब हम कॉन्वेक्स का मैंने बना दिया क्योंकि टाइम कम लगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी बनती चली जा रही है और आज ख़त्म करना है जो हम लोगों को टारगेट लिए हैं। देखिए कॉन्वेक्स मिरर यानी कि उत्तल दर्पण, ये हम लोगों का उत्तल दर्पण हो गया सर, कॉन्वेक्स मिरर हो गया। हम या तो इन्फिनिटी पे खड़े होंगे सर, अगर हम इन्फिनिटी पे खड़े होंगे तो सर हमारी इमेज कहाँ बनेगी, फोकस पे बनेगी। अच्छा हमें ये बताइए सर, कॉन्वेक्स मिरर की नेचर क्या होती है सर, वर्चुअल यानी कि आभासी, ठीक है, पता है सर आभासी। और वर्चुअल चीज़ें हमें कैसी लगती है सर, सीधी लगती है, यानी कि सीधा यानी कि इरेक्ट बनता है। और सर इमेज की साइज़ कैसी होती है सर, तो इमेज की साइज़ स्मॉल होती है, यानी ये तो क्लियर हो गया सर कॉन्वेक्स मिरर का नेचर। अब हम सर अगर इन्फिनिटी पे खड़े होंगे सर तो हमारी इमेज कहाँ बनेगी, फोकस पे, और पॉइंट लाइक यानी कि एकदम स्मॉल बनेगी सर, और वो वर्चुअल होगी और वो सीधी बनेगी। और सर इन्फिनिटी और पोल के बीच में खड़े होंगे तो इमेज कहाँ बनेगी, पोल और फोकस के बीच में बनेगी, साथ के साथ वो सीधी बनेगी, साथ के साथ वो वर्चुअल बनेगी, वो इरेक्ट होगी। अब सुनिएगा ध्यान से, हमें ये बताइए कि जो कॉन्वेक्स मिरर में इमेज जो बनी है सर, वो इमेज हमेशा कैसी बनती है, स्मॉल बनती है, ठीक है, इमेज स्मॉल इमेज बनती है। मतलब इससे हमें ये समझ में आ रहा है कि आपका जो ये साइज था, ठीक है, इस कॉन्वेक्स मिरर में आपकी जो साइज बनी है इस प्रकार से बनी है, छोटी बनी है, यानी magnification power less than one. एक तो ये क्लियर हो गया सर, ठीक है। अब हमें ये बताइए प्लस या माइनस, तो देखिए हमने क्या बताया सर, कॉन्वेक्स मिरर में एक चीज़ अभी हमने आपको ये बताया, प्लस माइनस क्या होता है, सीधा उल्टा। प्लस हमें ये बताता है इमेज कैसा है, सीधा है यानी कि इरेक्ट है, हाँ यही बताता है। और माइनस हमें क्या बताता है, ये इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है मतलब उल्टा है, है ना, यही बताता है। तो कॉन्वेक्स मिरर में इमेज कभी उल्टी बनती ही नहीं है, हमेशा सीधी बनती है, यानी प्लस, यानी हमेशा प्लस वन होगा। यानी कॉन्वेक्स मिरर की जो मैग्नीफिकेशन पावर होती है सर एम लेस देन प्लस वन। इसका मतलब क्या है कि इमेज हमेशा ही कॉन्वेक्स मिरर में दो जगह ही आप खड़े होंगे, या तो इन्फिनिटी पे खड़े होंगे या फिर इन्फिनिटी पोल के बीच में खड़े होंगे। तो कहीं भी खड़े हो जाइए आपकी इमेज सीधा बनेगी, एक तो फोकस पे बनेगी इन्फिनिटी पे खड़े होंगे, और अगर इन्फिनिटी पोल के बीच में है तो पोल और फोकस के बीच में बनेगी। वो कैसी बनेगी, छोटी बनेगी। साथ के साथ वन सॉरी लेस देन वन होगी, यानी कि जो साइज होगी वो छोटी होगी और प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर यानी कि सीधा बनेगा। तो जो मैग्निफिकेशन पावर होगा कॉन्वेक्स मिरर का वो क्या होगा sir, less than plus one होगा। तो कभी भी अगर आपसे पूछ बोल दिया जाए कि इन कॉन्वेक्स मिरर, या फिर बोला जाएगा ऐसे the magnification power of convex mirror, आवर्धन क्षमता जो होती है उत्तल दर्पण की, m greater than one, m less than one, तो ये लेस देन वन होगा। और अच्छा होगा जब लेस देन प्लस वन लिख दिया जाए, यानी कि छोटी इमेज और साथ के साथ सीधी इमेज बनेगी, ठीक है। और यहाँ पर अगर ऐसा लिख दिया जाए माइनस वन तो ये नहीं होगा, फिर तब ये हो जाएगा। तो अब ये डिपेंड करता है, ये आपको यहाँ क्लियर हो गया। अब चलिए हम लोग यूज़ के ऊपर में, ठीक है ना, यूज़ को समझ के हम लोग याद करेंगे, कुछ भी रट्टाफिकेशन नहीं करेंगे। सबसे पहले देखते हैं use of concave mirror, use of concave mirror समझिएगा। यूज़ ऑफ कॉनकेव मिरर का मतलब क्या है, हिंदी में क्या लिखेंगे, अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ कहाँ करेंगे। भाई पढ़ तो लिए, आखिर पढ़े क्यों है, इसका उपयोग क्या है ये बताइए। देखिएगा अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ करते हैं हम लोग, समझिएगा इसको। सबसे पहले हमें ये बताइए सर, हमने आपको एक चीज़ बताया था क्या कि जो कॉनकेव मिरर होता है ये कैसा होता है, कन्वर्जिंग होता है, कन्वर्जिंग होता है, हिंदी में इसको कहते हैं अब अभिसारी, हिंदी में क्या बोलते हैं, अभिसारी। यानी ये क्या करता है, लाइट को, प्रकाश को क्या करता है, इकट्ठा करता है, यानी एक जगह मिलाता है, ठीक है, एक जगह मिलाता है। यानी कि हमें जब भी कुछ ऐसा काम करना होगा जहाँ पे हमें लाइट को फैलाना नहीं होगा, जैसे कि जब आप पढ़ाई कर रहे हैं, यहाँ पे हम जब पढ़ रहे हैं सर, तो हम ऐसा कुछ ऐसा बंदोबस्त करेंगे जो लाइट को क्या करे, यहाँ पर पूरा इकट्ठा करे, ताकि ये जो भी चीज़ें दिख रही है वो इक्वल हमें बहुत अच्छे से क्लियर कट दिखे। क्लियर हो गया। अब देखिए पहला यूज़ जो डेंटिस्ट होते हैं, जो डेंटिस्ट होते हैं वो यूज़ करते हैं, हिंदी में बोलेंगे दंत चिकित्सक। अब बोलेंगे क्यों सर, देखिए दांत के अंदर अगर मान के चलते हैं कि कहीं पर भी आपको किसी तरह की प्रॉब्लम हो गई है, तो जब वो डॉक्टर देखेंगे तो उसको क्या, अगर नॉर्मल आई से तो उनको दिखेगा नहीं भाई, तो उनको क्या करना पड़ेगा, कॉनकेव मिरर यूज़ करना पड़ेगा। अब ये कॉनकेव मिरर क्या करेगा, जब वो लाइट डॉक्टर मारेगा उस मिरर के ऊपर में, तो वो कॉनकेव मिरर वो सारे लाइट को क्या करेगा, एक जगह इकट्ठा कर देगा और जहाँ दांत में खराबी है उसको वो पकड़ लेगा, ठीक है, डेंटिस्ट यूज़ करेंगे। दूसरा, जितने भी ई एन टी डॉक्टर हैं, ठीक है, गले के, नाक के, आँख के जो डॉक्टर होते हैं, ठीक है ना, आई, नोज़ और थ्रोट के डॉक्टर हो गए, ठीक है। तो अब देखिए डॉक्टर आँख में अगर एकदम देखना है कुछ प्रकार की प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी क्या चाहिए, लाइट को फैलाएंगे अगर तो भाई दिखेगा नहीं दिखेगा अच्छे से, एक जगह इकट्ठा करना होगा लाइट को।
एन फोर क्या हो गया, नेक, नोज़ होगा ना, हाँ नोज़। तो अगर नाक में अगर किसी तरह की दिक्कत हो तो लाइट को एक जगह इकट्ठा करके देखें, अगर फैलाएंगे तो हमें चीज़ें दिखेगी नहीं सर अच्छे से, बताइए दिखेगी नहीं भाई। सिंपल सी बात है, आपका रूम अंधेरा है, ठीक, और आपने एक ऐसा टॉर्च, आपने देखा होगा टॉर्च लिए थे तो पीछे से इस तरह से घुमाते हैं तो फिर क्या होता है, लाइट एकदम एक जगह स्ट्रेट लाइन से निकलती है। और जब कभी-कभी जब रहता है ये ढीला पीछे साइड से रहता है तो लाइट इस तरह से फैलती है तो आपको अच्छे से क्लियर कट नहीं दिखता, तो इधर से पीछे से घुमाते हैं ना इस प्रकार से, तो लाइट क्या होता है एकदम स्ट्रेट लाइन निकलती है। तो वही चीज़ बोल रहे हैं, तो हमें एक जगह इकट्ठा एक चीज़ पर एकदम कंसंट्रेट होकर फोकस होकर देखना, इतना ही हमें दिखे इस वीडियो में। तो हम एक जगह लाइट को इकट्ठा कराएंगे, इसके लिए हम कॉनकेव मिरर यूज़ करेंगे। तो नो नाज हो गई, नो, नोज़ हो गया, गले में आपको कोई तरह की दिक्कत है तो डॉक्टर कॉनकेव मिरर का यूज़ करते हैं। तीसरा देखिएगा, जो आपके तीसरे में हो गया जो गाड़ी होती है ना, यानी कि जो हेडलाइट हो गया आपका हेडलाइट, यानी कि गाड़ी की जो हेडलाइट होती है, तब वो भी अगर मान लीजिए ये जो गाड़ी है, अगर ये जो हेडलाइट है अगर ये इस तरह से पूरा फैलाएगी तो रोड जो मेन आपको देखना है ये रोड आपको दिखेगा ही नहीं। यानी कि हेडलाइट ऐसा होना चाहिए, यानी कि ऐसा मिरर होना चाहिए हेडलाइट में जो एकदम लाइट को एकदम कंसंट्रेट होकर एक जगह इकट्ठा करे, ठीक है। तो उसके लिए कॉनकेव मिरर, क्योंकि ये कन्वर्जिंग होता है, एक जगह इकट्ठा करता है। चौथा अब देखिए, हाँ जो आप पढ़ रहे होते हैं, ठीक है, यहाँ जैसे हम पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे जो हम लाइट खड़ा करके रखेंगे तो एकदम इस पे ही पड़े, वो इधर पूरा रूम में ना फैले, ताकि चीज़ें हमको यहाँ कॉपी अच्छे से दिखे। तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, टेबल लैंप का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो टेबल लैंप का ही हम यूज़ क्यों करते हैं, बोला जाता है ना टेबल लैंप लेकर के पढ़िए, आँखों की अच्छी रोशनी बनी रहेगी, क्योंकि जो लाइट आपकी एकदम कॉपी पे ही पड़ेगी, वो लाइट को क्या करता है टेबल लैंप, कॉनकेव मिरर उसमें लगा हुआ रहता है, वो लाइट को क्या करता है, कन्वर्ज करता है, एक जगह इकट्ठा करता है। अभी सारी दर्पण हो गया। पांचवा यूज़ हम कहाँ करते हैं सर, तो इसका पांचवा यूज़ हम लोग करते हैं हजामत बनाने में। हजामत बनाने में देखिएगा, हजामत बनाने में। अब आपके मन में आ रहा होगा सर हजामत बनाने में यूज़ करते हैं, लेकिन जहाँ हम जाते हैं सेविंग करने वहाँ प्लेन मिरर यूज़ होता है। उसके रीज़न भी है। देखिए सेविंग मिरर हम आपको दिखाते हैं हजामत बनाने में क्यों कॉनकेव मिरर का यूज़ करते हैं। देखिए ये जब आपका फेस आपको यहाँ पर रखा, जब आप फेस को फोकस और पोल के बीच रखेंगे ना तो आपकी जो इमेज बनेगी कॉनकेव मिरर में आपकी फेस इतनी बड़ी से दिखेगी और आप आराम से दाढ़ी बनाएंगे, आपका कहीं पर भी दाढ़ी एक एक बाल तक आपका छूटेगा नहीं दाढ़ी बनाने के टाइम में। लेकिन जो मिरर आपका जो सैलून में यूज़ होता है ये मिरर यूज़ नहीं किया जाता है, यूज़ किया जाता है प्लेन मिरर। इसीलिए क्योंकि देखिए प्लेन मिरर एक तो रीज़न ये है कि sir normally plane mirror use करते हैं क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत अगर दाढ़ी वाड़ी छूट भी गया ना तो आपको समझ में नहीं आएगा, पता नहीं चलेगा। बाद में जब घर में आके बहुत ज़्यादा मतलब एकदम क्लोज करके देखेंगे तब, क्योंकि जो वहाँ पर इमेज जो बनती है वो इक्वल साइज की इमेज बनेगी, ठीक है, प्लेन मिरर में तो उतना नहीं पता चलता है और इसीलिए उतनी एक्यूरेसी भी ना, मतलब टेंशन ना हो, जो नाव नहीं है, क्या बोलते हैं उसको, सैलून में जो होते हैं नाव नाई है ना, वही जो भी है। सॉरी भाई कोई होंगे तो उनको बुरा नहीं लगना चाहिए भाई, मैं अभी इतना थक गया हूँ बोलते बोलते इसलिए कुछ भी निकल जा रहा है ज़्यादा। तो ये समझ में आ गया हजामत बनाने में। छठा पॉइंट एक हम यूज़ करते हैं रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप में। ये एकदम याद कर लीजिए इसको, परावर्तक इसको बोलेंगे हिंदी में क्या, रिफ्लेक्टिंग परावर्तक टेलीस्कोप, ठीक है, परावर्तक टेलीस्कोप। कई बार ये पूछ चुका भाई बिहार दरोगा में, ये एकदम याद कर लीजिएगा। ये हमने क्या देखा, यूज़ ऑफ कॉनकेव मिरर। अब हम लोग देखेंगे यूज़ ऑफ कॉन्वेक्स मिरर। एकदम छः को छः मैंने आपको समझा के याद करवाया, ठीक है। Use of convex <clears throat> use of convex mirror, यानी हिंदी में लिखें आप इसको उत्तल दर्पण का उपयोग, उत्तल दर्पण का उपयोग। अब समझिएगा सर, उत्तल दर्पण बोलने का मतलब कि कॉन्वेक्स मिरर, कन्वेक्स मिरर क्या होता है सर, डाइवर्जिंग मिरर होता है। डाइवर्जिंग मिरर मतलब सर अभी सारी, अभिसारी का मतलब क्या होता है सर, ये लाइट को क्या करता है सर, फैलाता है ये, ठीक है, फैलाना इसका काम होता है। और कनकेव का क्या होता है, लाइट को इकट्ठा करना। तो जब भी हमें ऐसा कोई काम करना है सर जहाँ लाइट को हमें फैलाना है, जैसे कि अगर रोड में हमें लाइट लगानी है तो अगर हम कॉनकेव मिरर यूज़ कर देंगे तो वो लाइट को इकट्ठा करेगा, तो रोड में इतना दूर, इतना ज़्यादा बड़ा रोड है तो ये पूरा तो फैलाएगा नहीं सर, तो हमें दस बारह लाइट लगानी पड़ेगी। तो इसके लिए हम क्या किए, कॉन्वेक्स मिरर यूज़ किए, लाइट को पूरा फैला दिया, एक ही लाइट से हमारा काम हो गया। तो जो स्ट्रीट लाइट होता है, जिसको बोलते हैं स्ट्रीट लाइट, है ना, उसमें हम लोग कॉन्वेक्स मिरर का यूज़ करते हैं। दूसरा जो हम लोग यूज़ करते हैं, देखिए जो कार होता है ना, ठीक है, ये देखिए कार है आपका, मान के चलते हैं, आगे का शीशा है, यहाँ पे स्टीयरिंग है, यहाँ पर आप बैठे हुए हैं और इधर दो ये लगा होता है, ये गाड़ी हो गया भाई, इमेज बना लीजिएगा मतलब, और यहाँ एक और सीट होगा, इधर भी सीट होगा पीछे साइड, ये हो गया साइड मिरर इसको बोलते हैं, ठीक है। यहाँ आप बैठे हैं, यहाँ आपकी जो होने वाली वो बैठे हैं और यहाँ आपके मम्मी पापा बैठे हुए हैं। तो ये जो साइड मिरर है, ठीक है, आप क्या करते हैं साइड मिरर से क्या कहते हैं, जो भी इधर का जो भी गाड़ी वाड़ी जो आदमी आ रही इधर इतने दूर तक का क्या हो कवर कर सके, ठीक है। तो देखिए इतना इसको लाइट इकट्ठा करेगी तो लाइट इकट्ठा करेगा तो इसको क्या होगा सर, बहुत दूर की चीज़ें दिखेगी नहीं और ज़्यादा ये एरिया कवर नहीं करेगा, इसलिए क्या करेगा लाइट को फैलाना चाहेगा। इसलिए साइड मिरर में हम कौन सा मिरर का यूज़ करेंगे सर, कॉन्वेक्स मिरर। तो हम इसे क्या बोलेंगे सर, साइड मिरर, या फिर इसे हम कहते हैं रेयरर मिरर मिरर भी, ठीक है ना, रियर मिरर नहीं है, क्या बोल रहा हूँ, रियर व्यू मिरर, ठीक है। एक वीडियो का लेंथ जो है ना सर पैंतालीस से पचास मिनट परफेक्ट होता है, पैंतालीस पचास मिनट तक कंसंट्रेट होकर हम भी पढ़ा सकते हैं। फिर देखिए ब्लैक ब्रेक लेकर के तो हम दो तीन घंटे भी टान लेंगे। और देखिए स्कूल में भी इसीलिए चालीस मिनट मैक्सिमम पढ़ाई होती है सर, एक ब्रेक होता है। साइड मिरर समझ गए ना क्यों, क्योंकि दूर तक की चीज़ें दिख सके, दूर दूर तक की कोई पीछे गाड़ी आ रहा है तो दूर तक अगर फैलाना पड़ेगा लाइट को, फैलाएगा लाइट कौन, तो ये कॉन्वेक्स मिरर।
दुकान वगैरह में भी आपको इसी का यूज़ किया जाता है, ताकि दुकान में कोई अंदर आदमी आया है या फिर बाहर लगा दिया जाता है तो बाहर तक फैला के दिखाया जाए कोई आदमी चोर वगैरह तो नहीं घूम रहा, ठीक है। तो सोप वगैरह भी लिख लीजिएगा, स्ट्रीट लाइट हो ही गया। फिर जो प्लेटफॉर्म होता है ना मेट्रो में, खास करके मेट्रो प्लेटफॉर्म, ये पूछा था डी एम आर सी में, इसलिए मेट्रो प्लेटफॉर्म में वहाँ पे भी आप देखिएगा, जैसे ही आप जहाँ पर इंजन लगती है ना, इंजन क्या बोला जाए मेट्रो में, जो भी है पहली जो बोगी होती है ड्राइवर की, वहीं पर एकदम जैसे या सीढ़ी से जैसे उतरिएगा एकदम बड़ा सा लगा रहेगा, एकदम सब कोई उस पर आपका उसका इमेज बनते हुए आपको दिख जाएगा। सब लोगों का ऑलमोस्ट जो भी है उसके आसपास के लगभग के लोगों की इमेज आपको यहाँ मिल जाती है देखने को। उसके बाद एक आप लिखिए सोडियम, ये आपका ग्रुप डी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, सोडियम परावर्तक लैंप। सोडियम परावर्तक लैंप को हिंदी में, इंग्लिश में क्या लिखेंगे, सोडियम परावर्तक यानी कि रिफ्लेक्टिंग लैंप लिख लीजिए भाई। मेट्रो प्लेटफॉर्म स्ट्रीट लाइट हो गया। अच्छा हाँ, एक चीज़ हम भूल गए भाई, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, शार्प टर्न जब हम लेते हैं, देखिएगा सुनिएगा, देखिए जो खास करके जो माउंटेन एरिया है, देखिए इस प्रकार से गया, इधर चले गए, इधर चले गए, इतना टर्निंग लेना है तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, एक लगा दिया जाएगा, फिर मिरर एक यहाँ लगा दिया जाएगा, एक यहाँ लगा दिया जाएगा, यहाँ लगा दिया जाएगा। तो क्योंकि यहाँ से जब आप गुजर रहे हैं तो उनको दिखना चाहिए पीछे से भी कौन सी गाड़ी आ रही है, नहीं आ रही है, या यहाँ से कोई आ रहा है तो उसको दिखना चाहिए। क्योंकि जैसे कि जो हिमालय में इतना ज़्यादा टर्निंग होता है तो एक तो स्पीड भी कम चलाना पड़ता है, और दूसरी चीज़ ये है कि आपको यहाँ पर सब जगह आपको कॉन्वेक्स मिरर मिलेगा, ताकि पीछे की चीज़ें उसको बड़ी बड़ी इमेज यहाँ पर दिखे कि अगर आगे पीछे से कहीं गाड़ी आ रही है या नहीं आ रही है। अदरवाइज़ यहाँ पर एक्सीडेंट होने की काफ़ी चांसेस होती है। तो जो शार्प टर्न होता है ना, जैसे कि यहाँ से आपको टर्न इधर लेना है तो यहीं पर आपको लगा दिया जाएगा कि इधर की दिख जाए, इधर से कोई गाड़ी आ रहा है कि नहीं, या फिर इधर से कोई आ रहा है तो इस इमेज में यहाँ इसको बन जाएगा कि इधर से कोई गाड़ी आ रहा है कि नहीं, ताकि एक्सीडेंट होने के चांसेस ना हो। तो ये पूरा कंप्लीट हो गया यूज़, ठीक है। मिरर फार्मूला भी करा दे क्या आज आपको? चलिए मिरर फार्मूला भी कर ही लेते हैं, मतलब मिरर ख़त्म ही कर लेंगे आज, क्योंकि फिर हम लोग अब लेंस मीन करेंगे। लेंस से पहले हम लोग क्या करेंगे, रिफ्रैक्शन पढ़ेंगे। जैसे कि मिरर पढ़ने से, दर्पण से पहले हमने क्या पढ़ा, परावर्तन, उसी प्रकार हम लोग रिफ्रैक्शन पढ़ेंगे, अपवर्तन, तब हम जाके लेंस समझ पाएंगे। चलिए देखिए मिरर फार्मूला, दर्पण सूत्र क्या होता है, इसका फार्मूला याद रखिएगा, M sorry one by F equals to one by V plus one by U, ठीक है। ये हो गया आपका मिरर फार्मूला। यही सेम चीज़ हम पढ़ेंगे एक और लेंस फार्मूला, वहाँ पर यहाँ माइनस हो जाएगा बस। अब देखिए एफ क्या होता है, ये होता है आपका फोकल लेंथ, हिंदी वाले भाई फोकस दूरी लिख लीजिएगा, भी हम आपको बताए हैं इमेज डिस्टेंस, ठीक है। इमेज डिस्टेंस कहाँ से, फ्रॉम मिरर, हिंदी में लिखिए भाई, दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी, और ये हिंदी में इसको लिख रहे हैं, इंग्लिश में आप लोग लिखिएगा, इंग्लिश में हम बोल देंगे दर्पण से वस्तु की दूरी, ठीक है, object distance from the mirror. अब ये समझ में आ गया ना फोकल लेंथ क्या होता है, ये सब मैं फिर से दिखाई दे रहा हूँ। देखिए ये आप खड़े थे, पोल और फोकस के बीच की जो दूरी होती है इसको क्या कहते हैं, फोकल लेंथ कहते हैं। यही आपका वन बाई एफ हो गया, ठीक है। उसके बाद यू हो गया object distance from the mirror, भी हो गया जहाँ इमेज बनी मिरर से, ये क्लियर हो गया इतना। अब देखिए, अब इसका जो हम साइन लेंगे, साइन कन्वेंशन क्लियर कर लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है आपका, इसको भी देख लीजिए। अब हम आपको समझाते हैं। देखिए दो फिगर बना दे रहे हैं, कॉनकेव का कॉन्वेक्स का, तब दिक्कत नहीं होगा। आ, सबसे पहले हम बनाएंगे आपका क्या, कॉनकेव। देखिएगा ये आपका हो गया, ये हो गया पोल, ये हो गया फोकस, ये हो गया सेंटर, ठीक है भाई। हम्म, इसको पॉलिश करिए तब जाके ये कॉनकेव होगा। ये कौन सा मिरर है भाई, कॉनकेव मिरर है, ठीक है। अब हम एक बनाएंगे आपका, ये हो गया आपका पॉलिश अंदर, तो ये हो गया आपका क्या, कॉन्वेक्स। भाई साइन कन्वेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये हो गया इन्फिनिटी से इधर आएगा, माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी, ये क्या हो गया पोल, ये क्या हो गया फोकस, ये क्या हो गया सेंटर। हमको ये बताइएगा। अब देखिए क्या ही कर रहे हैं हमको, इसके लिए इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल में बहुत यूज़ होगा, एकदम ध्यान से इसको समझिएगा, मजाक नहीं। लास्ट टाइम चल रहा है यानी कि क्लास खत्म होने वाला, तो ऐसा नहीं। वन बाई एफ, तो सबसे पहले देखिए एफ, हमको ये बताइए कॉनकेव में एफ यानी कि पोल और फोकस के बीच की जो दूरी होगी उसको क्या बोलेंगे, फोकल लेंथ। ये जो दूरी है इसको हम क्या बोलेंगे, फोकल लेंथ। ये जो फोकल लेंथ है वो क्या होगी कॉनकेव में, हमको ये बताइए कॉनकेव में ये क्या होगी, फोकल लेंथ। तो आपको दिख रहा है साफ साफ कि ये पोल के क्या है, लेफ्ट साइड में है, यानी कि ये क्या होगा, नेगेटिव होगा। यानी कि कॉनकेव में हमेशा क्या होता है सर, नेगेटिव होता है कॉनकेव में, याद रखिए, एकदम टिप पे याद रखिएगा। आप कॉन्वेक्स में चलिए देखते हैं क्या होता है आपका, किसके लिए, फोकल लेंथ के लिए, ध्यान दीजिएगा दोनों के लिए, आ, मतलब कॉनकेव और कॉन्वेक्स एक साथ हम लिख रहे हैं। ये क्या है, कॉन्वेक्स है। फोकल लेंथ क्या होगा सर, ये वाला डिस्टेंस। अब ये पोल के किस साइड है, राइट साइड यानी पॉजिटिव, मतलब दो चीज़ यहाँ पर आपका क्लियर हो गया। फोकल लेंथ कॉनकेव में नेगेटिव, कॉन्वेक्स में पॉजिटिव, क्लियर। रेडियस भी क्या होगा इसका, नेगेटिव, ये रेडियस हो गया, ठीक है, पोल से सेंटर के बीच में, और लेफ्ट साइड में है ये भाई रेडियस होगा ना ये वाला, और ये रेडियस होगा कि नहीं होगा, ये क्या है, पोल के इस साइड है, राइट साइड, तो ये पॉजिटिव होगा। अब आइए भी का साइन, भी का नहीं, पहले यू का देखिए, यू देखिए, ऑब्जेक्ट क्या है ये, यू दर्पण से वस्तु की दूरी, यानी कि object distance from the mirror. तो हमने क्या बताया था कि ऑब्जेक्ट को लिख दे रहे हैं यहाँ पे, देखिए ऑब्जेक्ट हमेशा ऑलवेज हम लोग कहाँ रखते हैं, लेफ्ट साइड में रखते हैं, यानी लेफ्ट साइड ये, लेफ्ट साइड ये, ये पोल है ना भाई, लेफ्ट इधर राइट इधर, पोल है तो इधर लेफ्ट इधर राइट, तो ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट साइड रखेंगे, यानी आप खड़ा हमेशा इधर ही होंगे, चाहे कॉनकेव हो चाहे कॉन्वेक्स हो चाहे मिरर हो चाहे लेंस हो। तो पोल के इस साइड क्या होगा, लेफ्ट साइड में नेगेटिव होगा, पोल की साइड क्या नहीं, यानी कि यू की वैल्यू हमेशा नेगेटिव होगी ऑलवेज।
ऑलवेज मतलब चाहे वो कोई भी मिरर हो या फिर वो कोई भी लेंस हो, चाहे आपकी कॉनकेव हो चाहे कॉन्वेक्स हो, चाहे वो कॉनकेव हो चाहे कॉन्वेक्स हो। क्लियर हो गया। अब देखिए भी की वैल्यू, देखिए भी, भी क्या है सर? भी सबसे पहले हम लोग किस में देखते हैं? कॉन्वेक्स में देखते हैं। चलिए भी हम लोग देखते हैं कॉन्वेक्स में, ये आपका क्या है? कॉन्वेक्स है। हमें ये बताइए सर कि यहाँ इमेज कहाँ रखते थे? एक तो इन्फिनिटी में और इन्फिनिटी और पोल के बीच में। तो इमेज किधर बनती थी सर? इन्फिनिटी पर रखते तो फोकस पे बनती थी, और इन्फिनिटी और पोल के बीच में हम कहीं भी रखते तो इमेज पोल और फोकस के बीच में रखते, पोल और फोकस के बीच में बनती थी। यानी कि एक तो यहाँ बनती थी और एक इधर कहीं भी बनेगी, मतलब पोल और फोकस के बीच में बनेगी, मतलब पोल के हमेशा राइट साइड बनती है। यानी कि भी जो होगी हमेशा कॉन्वेक्स में हमेशा हमेशा क्या होगी? पॉजिटिव होगी, याद रखिएगा। लेकिन ये चीज़ अगर आप कॉन्केव में बात करें तो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अब इसी का खेला है सर, अब इसको न्यूमेरिकल में आपको देखना होगा कि कब पॉजिटिव होगा कब नेगेटिव होगा। अब ये कैसे पता चलेगा? तो देखिए अगर आपकी, अगर आप इन्फिनिटी में खड़े हैं तो आपकी इमेज कहाँ बना? फोकस पे बना, बना कि नहीं बना? फोकस पे बना, यानी कि पोल के लेफ्ट साइड है, यानी कि नेगेटिव अभी हुआ। अगर आप इन्फिनिटी सेंटर के बीच में खड़े हैं तो आपकी इमेज कहाँ बनी? सेंटर और फोकस के बीच में बनी, यानी कि पोल के लेफ्ट साइड में, तो नेगेटिव अभी भी बना। अगर आप सेंटर पे खड़े हैं तो सेंटर पे ही इमेज बनेगा, तो ये पोल के लेफ्ट साइड में है। सेंटर और फोकस के बीच में खड़े हैं तो आपकी इमेज कहाँ बनती है? इन्फिनिटी और सेंटर के बीच में बनता है, ये भी आपके पोल के लेफ्ट साइड है, अभी भी आपका नेगेटिव बना। अगर आप फोकस पे खड़े हुए तो आपकी इमेज इन्फिनिटी में बनी, तो ये भी आपके कहाँ बन रहे हैं? लेफ्ट साइड में, तो ये भी आपका क्या होगा? नेगेटिव होगा। अब अगर आप फोकस और पोल के बीच में खड़े हो रहे थे तो आपकी इमेज किधर बन रही थी? बिहाइंड द मिरर, यानी कि पोल के राइट साइड बन रही थी। तो हमेशा याद रखिएगा कॉनकेव मिरर में केवल एक ऐसा पोजीशन होता है जब पॉजिटिव बनेगा, क्या भी, कब? जब फोकस एंड पोल पे आप खड़े होंगे तब, बाकी हमेशा नेगेटिव होगा। इसलिए कॉनकेव में भी पॉजिटिव भी होगा नेगेटिव होगा। अब देखिएगा अगर फोकस और पोल के बीच में है तब आपका भी क्या आएगा? पॉजिटिव आएगा। भाई बताइए समझ में आया कि नहीं आया? पूरा चीज़ हमने कवर करवा दिया आपका। तीन चीज़ हमने आपको कहा था करेंगे कवर। एक हमने कहा था आपका कॉन्वेक्स करेंगे ख़त्म, पूरा ख़त्म किए। रे डायग्राम पूरा ख़त्म किए, मैग्नीफिकेशन पावर पूरा ख़त्म कर दिए। पूरा हम लोग आज मिरर कंप्लीट कर लिए हैं। अब बच जाता है केवल मिरर का प्रॉब्लम, थ्योरेटिकल प्रॉब्लम भी, मतलब कि स्टेटमेंट बेस्ड का क्वेश्चन आता है वो सब देखना है हमें, फिर न्यूमेरिकल पढ़ाना है पूरा का पूरा। ये सब जितना अभी आपको साइन कन्वेंशन ये सब समझ लिए होंगे आप, इसका यूज़ करके हम आपको दिखाएंगे। ठीक है भाई, चलिए वीडियो काफ़ी लंबा बना, इसके लिए हम आपसे क्षमा प्राप्ति चाहते हैं। भाई वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।